शम्मानि पुजारीजी मराज स्री रामराजा मंदिर भी यहां उपस्तते हैं यह तीनों चारों महान भूतियों के करकमलों द्वराज की यारती का सुभारंबो हम यही अभेक्षा करते हैं और आप सबका आशिवाद इस छेत्र की जनता के लिए हमेशा बना रहा है यही मंगल कामना है हरी यो आर आरतिक्यम ओम जुआला मालन ये नमहाद अम जौला पसतिवतिर्थितितितित्र एश्वत्मस्थके तैलोकः व्यापति जौला जौला देवि नम श्टने नम शवस्तितिती यॉद्धित रल्णवाः श्वस्ति भूखा अस्रो धधातुना आम चंद्रमामानसो जातस्क्षो चोर्चो अजायता रोत्राद्वाई। श्यप्रानस्यमुका दग्निरजायता पुसिरी भागिवत भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती पाप से है तारती जीवां के वत्र भगवान की है आरती पापियों को पाप से है तारती यहें अमठी कन्ति केहें नुती पन्ति यहें पल्चम वेति निराला तब जोती जगाने वाला तब जोती जगाने वाला तब जोती जगाने वाला हरी नाम यही हरी ध्यान यही हरी नाम यही हरी ध्यान यही हरी नाम यही हरी राम यही जक के मंगल की आरती, पापियों को पाप उसे है तारती, सिरी ना के वक वकवाल की है आरती, पापियों को पाप उसे है तारती ये सांति गीत पावन पुनीत वापों को बिडाने वाला हरी दरस कराने वाला हुई ये सुक्य करनी ये दुख हरनी ये सुक्य करनी ये दुख हरनी सीरी मत सूदन की आरती पापियों को पाप से है तारती ये भाग मत भगवाल की है आरती पापियों को पाप से है तारती ये मधुली बोले मक्ति खोले सत्मार के बताने वाला विपिडी को बनाने वाला विपिडी को बनाने वाला विपिडी को बनाने वाला विपिडी को बनाने वाला पापियों को पाप से हैं तारती साफियों को पाप से हैं तारती साफियों को पाप से हैं तारती साफियों को पाप से हैं तारती कि अध्यों को पाप से अध्यून पाप से अध्यून आध्यून आध्यू को पाप मुद्धी को पाप से हैं तारती श्री गलेशायन महा श्री शर्श्वत्य नमहा श्री पर्मात्मने नमहा श्री गुरु चरंकमले नमहा वर्डा नामल्त शंगाना रशानां चंद सामपे मंगला नामिच करतारो वंदेवाडि विनायकव गुरुर ब्रम्हा गुरुर विष्णु गुरुर देवो महेश्वरह गुरुर शाक्षात परप्रम्ह तश्रमे श्री गुरुवे नमहा लोका भिरामं रणरंग धीरं राजीव नेत्रं लगुवंशनाद कारन्य रूपं करुडा गरंतं श्री राम चंद्रं शरणं प्रपद करुपूर गवरं करुडा वतारं संसार सारं दुल गेंद्रहारं सदाव शंतं हिद्यार विन्दय भवं भवानी शहितं नमामे नारायनं नमस्कत्या नरंचयव नरूत्यमं दीविम्शर श्वतिम्भ्याशं ततोजे मुदेडे सच्चिदानंद रूपाये विश्योत् पत्यादिहे तवे तापत्रय विनाशाय श्री क्रेश्नाई वयन्नु महाँ मनोजबं मारुतु तुल्ले वेगं जितेंड्रियं बुधिमतां वरेष्ठं बातात्म जंबाये नर्योत्यम्ख्यम् श्रीराम दोतं शर्णम प्रपद श्रीराधा मेरी श्वामिनी और मेरा धे जुकिदाशी जनम जनम वह कीजियों श्री विन्दावन को वाश्राः माता रामो मत्तिता रामचंद्रह श्वामि रामो मश्यका रामचंद्रह श्रवश्वम्मे रामचंद्रों दयाईलों नान्यम जाने नईब जाने न जान वन्दाव श्री तुल्षी केचरन जिन कीन हों जगिकाज कली शमुद्र भूडत लखियों प्रगेच्च हुशात जहाज प्रेम शिबुल्य गड़ेजी महराज की श्री शश्वती मया की श्रत्गुर्दयो भगवान की श्री राम्रजा सरकार की मभानी शंकर भगवान की श्री मद भागवत महापुराड की श्री शुगदेवजी महराज की श्री अग्नारायन भगवान की शत्यशनातन धर्म की कृष्न कनहिया लाल की राधिरानी शरकार की शंत शमाज की भक्त शमाज की ब्रम्ह शमाज की धर्म शमाज की हनमाजी महराज की गौ मत की भारत मत की और छाधाम की जे जे स्री राधिर जे जे स्री राधिर जे जे स्री राधिर लाख दुखों की एक दवाए रिलाख दुखों की एक दवाए वो है मेरे क्रिश्न कनाई वो है मेरे क्रिश्न कनाई कि बोहे विए श्रीछन चरремा भी Krishni, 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 Krishni पोलुटर्शना परोलुटर्शना क्रिष्ण ही जीवन, क्रिष्ण ही मित्यू, क्रिष्ण ही मेरे प्राणनात्र। क्रिष्ण ही जीवन, क्रिष्ण ही मित्यू, क्रिष्ण ही मेरे प्राणनात्र। क्रिष्ण ही जीवन, क्रिष्ण ही मित्यू, क्रिष्ण ही मेरे प्राणनात्र। क्रिष्ण आस है वो विश्वास है, क्रिष्ण सही बस मेरे आस है। क्रिष्ण सही बस मेरे आस है। क्रिष्ण सही बस मेरे आस है। जिसकी मैं ही मा सबने गाए। जिसकी है ही मा सबने गाए। वो है मेरे क्रिष्ण कनाए। क्रिष्ण, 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 क कर दो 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 क्षञी ही हम सब के जीवन है किष्ण ही हम सब के जीवन है किष्ण राम है कृष्ण श्याम है किष्ण से ही बस मेरी आश्य है किष्ण राम है कृष्ण श्याम है किष्ण से ही अध मेरी आश्य है किष्ण राम है कृष्ण श्याम है किष्ण ही से मेरे चारो राम है क्रिष्ण सही मेरे चारो धामुए क्रिष्ण सही मेरे चारो धामुए दूर करे सब की कर्छनाई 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 क्रिष्णी क्रेष्णी क्रेष्णी क्रिष्णी क्रेष्णी क्रिष्णी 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 लांग क्रिष्णी कर दो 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 क्रिश्ने का तो कड़ में वास है माधूर जिन की है परचाई कि वास है परचाई कि वो है मेरे क्रिश्ने कनाई प्रिश्नी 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 प् कुछ डूोग संवार दो आपन। एक्रूपना करें न ken डूब स्सक्रryश्ण़ राव्य संवाट लाग दुखों की एक दवाई वो है मेरे कृष्ण कनाई वो है मेरे कृष्ण कनाई वो है मेरे रामरगुराई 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 परिपूर्तम परमात्मा, परम परात्पर अख्लेश्वर, परम अकारन करुना भग्नले, भगवान शी किष्णिलाल की वांगी पर्तिमूर्ति, श्रीमत भाग्वत महापुराण, श्रीयक किनारेण भगवान, श्रीराम राजाव सरकार, भूत भावन भवानी शंकर भोलिनाथ, नगर में विराजमान सभी देवी देवता, सभी भक्तों के हिदय में विराजमान श्री किष्ण कनियालाला, और मेरे प्रभू की समस्त कथाओं के परम रशिक स्रोता, स्री हनमान जी महराज किष्ण नारविंदु में, मेरा कोटी कोटी फंदन नमन पिढ़ाना, कनक बिहारी वन्दिश्री पधारी हुए एध्यास हमारे परम पूजने सद्गुर्देव भगवान, श्रीराम रजा सरकार के हमारे पुजारी जी, परम पूजने गुरुजी, समस्त संत समाज, सभी को मेरा राधे राधे पड़ाबा कथा श्रुवन करने हेतु पधार्य हुए सभी स्रोता प्रंद देवी सरूपा मात्र सप्ति हमारी मात्य है आज कथा स्रोतने के लिए हमारी परम विदुशी बहन भी पधार्य है इस ध्वनियंत्र के माध्यम से कथा गोजन जन तक पहुचा रहे दूर दूर तक फैला रहे साउंड सर्विस के भाई बाधियंत्कार भाई बियस पीडिया के माध्यम से जो कथा श्रुवन कर रहे सभी वक्त बियस पीडिया के सभी भाई यजमान परिवार सभी बोजोर्ग, सभी छोटे बड़ी वाईब है विद्वत समाज, प्रामभट समाज सभी को मेरा राधे राधे पड़ाम सिये राम मैं सब जग जानी और करहू पर नाम जो उरी जुगपानी आईए समापन दिवस के कथा में हम आप सभी प्रवेश करते हैं राजा सीद भीश्म को नामा राजा सीद भीश्म को नामा विदर्वाद पतिल महा तश्य पंचा भवन पुत्रह कन्नी का चवरान नह आप सभी ने कल शुवन किया विदर्व देश के कुंदलपुर में एक भीश्मक नामक राजा रहते थे तश्य पंचा भवन पुत्रह कन्नी का चवरान नहा जिनके पांच पुत्रह और एक पुत्री रुक्म रत रुक्म वाहू रुक्म कैसी रह गया था एक दिन में किसी का विबाय भी तुम्हारा नहीं होता है ना दूसरा दिन तो लगी जाता है आज प्रभू मा को लेकर के दुवारी का आया है मा की सक्खिया आ गई मा को तयार करने के लिए आज बार रुक्मडी अपनी सक्खियों से कहती है अरे आओ मेरी सक्खियों मुझे महदी लगा दो और महदी लगा दो मुझे ऐसी सजा दो महदी लगा दो मुझे ऐसी सजा दो अरे मुझे शाम सुन्दर के दुलहन बनाद। मुझे शाम सुन्दर के दुलहन बनाद। अरे सत संग में मेरी बात चलाई सत गुरु ने मेरी के निरे सगाई इसलिए उनको बुला के हत लेवातो कराद। अरे उनको बुला के हत लेवातो कराद। अरे मुझे स्याम सुन्दर के दुलहन बनाद। ऐसी पहनू चूडी जो कब हूँ न तूटे मारुक मड़ी कहती हैं ऐसी पहनू चूडी जो कब हूँ न तूटे ऐसा बरु दुलहा जो कब हूँ न रूठे कभी नहीं रूठेंगे महराज। अरे ऐसा बरु दुलहा जो कब हूँ न रूठे अरे सक्खियों को बुलाके मेरी विदा तो कराद। सक्खियों को बुलाके मेरी विदा तो कराद। अरे मुझे मेरे प्यारे की दुलहन बना दो अरे मुझे श्याम शुंदर की दुलहन बना। आज माने 16 शिंगारी की दिव्य शरूप बनाया है माने। आज धीरे धीरे पग रखते हुए मंडप में पहुशती है। सारी त्यारिया हो चुकी है माराज। दुलहा सरकार को लाया गया दुलहन मारानी को लाया गया और सारी रिती रिवाज सब कुछ प्रारा हुगा। सब आमियों के साथ बैट गए माराज प्रभु का विभाय देखने के लिए। हर एक परंपरा हर एक रीटी को बहुत बिधी के अनुशार पूर करवाते हैं सुद्गुर्देव भगवान। माने साथ खेरे लिए साथ वचन दिए। मा की सखिया कहने लगी। साथ फेरों के साथों बचन प्यारी रुक मड़ी जी भूले न जाना। साथ फेरों के साथों बचन प्यारी रुक मड़ी भूले न जाना। अपने मोहन के संग संग में रहीना। और सारे सुख दुख है संग संग में सहना। अपने मोहन की आसा की तो एक किरन। अपने मोहन का घर जग मगाना। साथ फेरों के साथों बचन प्यारी रुक मड़ी जी भूले न जाना। मा को समझाती है सक्या। धीरे धीरे हर एक परंपरा आगे बढ़े। वीसमक राजया आये अपनी पेटी का कन्यादान करने के लिए। दानों में सर्विस रिष्ट दान है कन्यादान। लेकिन बहुत अफसोस के साथ कहना पढ़ रहा है कि आज के युग में अधिकांस बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस दान से वन्चित रहे गए महराज। इस दान को करने से वो वन्चित हैं क्यूं। क्यूंकि घर में जब बेटी नहीं होगी जब घर में कन्या नहीं होगी तो फिर कन्यादान कहां से करोगे। संसार के प्राडियों की मन की इस्थिति को पतानी क्या होगी अमाराज बेटियों से ज़्यादा बेटे पसंद है क्या बेटे कुछ लेकर के पैदा होते हैं जो बेटियां लेकर के पैदा नहीं होती माराज मैं किसी विक्ति विसेस का नाम लेकर के नहीं कह रही हूँ अपनी सोच को बदलो आज के युग में क्या बेटी और क्या बेटा सब एक है हमाराज अरे आज के युग में जो कार एक बेटे करके नहीं दिखा पाते वो बेटियां करके दिखा रही है हमाराज हर एक कारचित में बेटी आगे है हर एक कारचित में कुछ भी हो बेटे का सम्मान है जग में बेटे का सम्मान है जग में और बेटी का कोई मान नहीं अरे दुनियावालों मुझे बता दो बेटी क्या सम्मान नहीं अरे दुनियावालों मुझे बता दो बेटी क्या सम्मान नहीं क्या बेटी आपकी सम्मान नहीं क्यों बेटी की इतनी चाह रखते हो अरे बेटा क्या लेकर के आया और बेटी क्या नहीं लाई है और बहना के विन भाई की देखो सूनी सूनी कलाई है रक्षबंदन आ रहा है जिनकी बेटा क्या लेकर के आया और बेटी क्या नहीं लाई है बहना के विन भाई की देखो सूनी सूनी कलाई है रक्षबंदन भाई दोज का रक्षबंदन भाई दोज का बिलकुल तुमको ध्यान नहीं और दुनिया वालों मुझे बता दू बेटी क्या संतान नहीं अरे दुनिया वालों मुझे बता दू बेटी क्या संतान नहीं क्यों भेद्वा यह उनके लिए हैं जो दिन पर दिन कन्या भूड हत्या को बढ़ावा दे रहे हैं कि अरे माराज बेटों से ज्यादा प्यारी होती है बेटियां जिस घर में बेटी नहीं वो घर घर नहीं माराज क्योंकि बेटी तो साक्षात लक्ष्मी का शुरूप है और जब लक्ष्मी शुरूपी लक्ष्मी शुरूपा जब बेटी को घर में नहीं लाओगे तो घर में धन रूपी लक्ष्मी कैसे आ जाएंगी माराज लोग बाग कहते हैं अरे देवी जी आपने तो कह दिया लेकिन उनके बिभाय करना बहुत मुश्किल का काम होता है एक बात बताओं बेटियों के भाग से पता नहीं कहां कहां से धन आता है माराज बेटी अपना भाग लेकर के श्वयम पैदा होती है बेटी के बिभाय के शिंता करने की कोई जरूत नहीं है माराज अब तो सरकार में भी कितनी शुगदा दे दी है माराज फिर भी दिन पर दिन कन्या भूग अध्या बढ़ते जा रहे हैं आप सभी से प्रत्न हैं इसको रोकने में सहयोग कीजिए ये पाप मत होने दीजिए और नहीं इस पाप को आप कीजिए अरे पाप ऐसा ना करो मेरे देशवासियों अरे पाप ऐसा ना करो और उसे प्रभू से तुम दरो अरे बात मेरी मान लो मेरे देशवासियों बेटियों पे तुम जुल्म ना करो बेटियों पे तुम जुल्म ना करो बेटियों पे तुम जुल्म ना करो शिराथ है कर दो कर दो कर दो को जाड़ना नहीं माली हो के बाग को जाड़ना नहीं राष्ट का आधार है बिगाड़ना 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 नहीं अंसे ये कुम्हारा है संभालना तुहीं बिट्टियों को गड़न में नहीं पाप ऐसा ना करो उसी प्रभू से तुंदरो बात मेरी माने लो मेरे देस वासियों बेटियों पे तुम जुल्म ना करो बेटियों को तुम जुल्म ना करो हो खुम Sign up जुम से लुम आप दुम कर दो कर दो फूलो के जैसे महकती है बेटिया चिरियों के जैसे चहकती है बेटिया दो दो को लो को सवारती है बेटिया पाप ऐसा ना करो उसी प्रभू से तुम करो पात मेरी माने लो मेरे देश बाशियों बेटियों बेती जुल्म ना करो बेटियों कर तुम जुल्म ना करो बेटियों कर इसे तुम ना करो बेटी ही किसी की बहन बन जाती है बेटी ही किसी की दुलहन बन जाती है करो पाप ऐसा ना करो उसी प्रभू से गुंडरो बात मेरी आनिलो मेरे देश वाशियों बेटियों पे दू जुल्म ना करो बेटियों पे दू जुल्म ना करो मुल्म ना करो जुल्म ना करो जाती है मुल्म ना करो जुल्म ना करो करो जुल्म ना करो जुल्म ना करो जुल्म ना करो जुल्म ना करो करो इनी मैंसे सीता अनुश्रिया बन जाएगी पती व्रते धर्म क्या है सब को बताएगी कारिगी अपाला घोशा वे दूशी कहाएगी कारिगी अपाला घोशा वे दूशी कहाएगी कभी जासी वाली बन देश की बचाएगी आप ऐसा ना करो कुछ प्रभु से तुन करो बाद मेरी मान लो मेरे देश भाशियों बेटियों बेटी चुल्म ना करो बेटियों बेटों चुल्म ना करो बेटियों बेटों चुल्म ना करो बेटियों पे तुम जुल्म ना करो बाद कथा भागवत कथा श्रुप भक्ति का शाध्म नहीं अंपहराच परिठम दिवश ये बताया था कि ये तो समझ्थ्साथ् व्रईत्ग्रंथ का शाखर है और प्रभुकी भागवत कथा ये तो हमें जीना सिखाती है भागवत कथा श्रिप भक्ती के लिए सुनी जाए ये कहीं नहीं लिखा कथा के माध्यम से किसी के जीवन में कुछ परिवर्थन आ जाए हर एक कारच शेत्र पर शहोग करती है ये श्रीमत भागवत कथा कन्या भूढ दिन पर दिन बढ़ती जा रही है माराज दिन पर दिन इतनी मन की इस्तिकी खराब हो गए है लोगों के कुछ दरिम दे इस संसार में जन्म ले चुके हैं जिनकी वजह से माता पिता ड़ते हैं बेटी को जन्म देने के लिए माता पिता सोचते हैं अरे कहीं हमारी बेटी भी कभी दरिंदों का शिकार न बन जाए इसी लोगों के हाथ कापते हैं मारा आज उन दरिंदों का नास हमें ही करना पड़ेगा वो कैसे अपनी बेटी को माराज सिर्फ घर की चाल दीवारी में मत रखिये मजबूत बनाईए कि कोई आपकी बेटी के तरफ आप उठा करके भी न देख सके माराज अच्छी सिक्षा दीजी अपनी बेटियों के भारतिय शंश्कृति के अनुशार उनका जीवन उनसे कहिए कि वो अपना जीवन भारतिय शंश्कृति के अनुशार चलाए जब आप इतनी छूट दे दोगे जब आप ही उनको लाड़ प्यार में बिगाड़ दोगे तो फिर माराज को कैसे हैं अपने समक्ष आई मुशिबत को वो कैसे उसे हटाएंगे लाड़ प्यार करो लेकिन मजबूत बनाओ बच्चों को खासकर अपनी बच्चियों को माराज कि जब वो घर से अकेली निकले और कोई एदी उनके उपर बुरी द्रश्टी भी डाले तो माराज वो उनका मुझ तोड़ जवाब दे सकें इतना मजबूत बनाओ उपनी बेटियों को अगर हमने बेटियों को मजबूत बनाया उन्हें बताया कि इस प्रकार से दरिंद्रों का सामना करना है माराज तो फिर इस भारत देश में इस संसार में कोई दरिंद्रा और जन्म नहीं ले सकता कमी हमारी है दर डर के उनको रखते हैं दरा डरा के विचारी कभी कभी तो वाहर निकलती है और दरिंदों का सिकार बन जाती है जब आपके बेटी मजबूत होगी माराज तो फिर किसी की युगमत नहीं होगी कि वो उनकी तरफ देख सके लेकिन बेटियों को गर्म मत मारिये माराज गर्म में कदाप भी नहीं मारिये कन्या पुरू रत्या रोकिये इसे दानों में सब्स्रेश्ट दान कन्या दान है अरे जब आपके घर में कन्या नहीं बेटी नहीं होगी तो फिर दान कैसे करोगे लोग तरशते है करन्यादान करने के लिख कही लोगों के घर में तुम आराज पीडी थर पीड deal यातीön लेखिन के घर में कभी कोई बेटी जन्म नहीं लिए लती है क्यों कि जब प्रभु की जहां इक्ष्म होती है वह वही बेटी देते बेटी कोई बुरी चीज नहीं है कि चार-पाज बेटी आओ गई तो लोग कहने लगे चार-पाज बेटी हो गई अरे महराज इस सोच को बदलो सिक्षित बनाओ अपनी बेटियों को सिक्षा दिलाओ पढ़ाओ लिखाओ अच्छे संसकार दो अपनी भारतिय शंश्कृति क्या कहती है उसके अरुसार कैसे जीवन यापन करना है ये बेटियों को सिक्षा दो आज विस्मक राजा बड़ी प्रशं है क्यूं कि आज अपनी बेटि का आउं कन्यादान कनने के लिए बठे माताओं यारे बगतो YouTube आपने भी अपनी बेटी का कन्यादान किया होगा कुछ ऐसे होंगे जिनको भी करना होगा जो अपनी बेटी का कन्यादान कर चुके हैं वही माता-पिता बता सकते हैं कि जब बेटी का कन्यादान करते हैं तो किस प्रकार की पिढ़ा होती है सुख भी मिलता है और दुख भी मिलता है सुख कैसे? सुख इसलिए मिलता है कि आज मेरी बेटी का विभाय है वो अपना नया जीवन प्रारंब करनी के लिए जा रही है इस बात के कुशी रहती है और दुख इस बात का रहता है कि आज से बेटी अपनी नहीं बेटी पराई हो गई जिसको पाल कोस करके इतना बढ़ा किया आज उसको किसी और के हाथों में दे देना है महराज बेटियां तो पराया दिन है बीसमक राजा आज प्रशनिबी है और आज रोख थे जा रहे है नित्रों से धरतार अश्रूगीन हार बै गई महराज कैसे बेटी को खुद से अलग करें माता पिता मैंसे माताओं आप बुरा मत मनना लेकिन एक पिता अपनी बेटी से बहुत ज़्यादा प्रेम करते है और एक बेटी भी अपने पिता से ज़्यादा प्रेम करती है उतना कोई नहीं कर सकता अरे मात तो अपनी बेटी को अपने हिदय से लगा करके रो लेती है माराज लेकिन पिता इतने गंबीर होते हैं कि कभी भी अपनी बेटी के समक्ष नहीं रोते हैं बेटी के सामने नहीं रोते हैं जब बेटी को विदा कर देते हैं इसके बाद ये पिता अकेले में जाके रोते हैं माराज देन्य वो बेटियां जिनको अपने जीवन में माता पिता दोनों का प्रेम प्राप्त हुआ बड़े स्वाबाग के से हमें माबाब का प्रेम प्राप्त होता है इसमक राजा पुरसन भी ये बेटी का करन्यादान कर रहे हैं लेकिन आज रित्रों से अस्रू की धार वैती दाती हैं बेटी पराई हो गया से मा का कन्यादान किया है आज मा को अच्छी सीख दी जाती है बेटी इस सुष्णार में जाकर के सबसे प्रेम से रहना कभी भी अपने बड़ों का प्मान मत करना बड़ों का सदेव सम्मान करना चोपों से सदेव प्रेम करना समझाते भी जा रहे हैं और रोते भी जा रहे हैं जैसे रुकमणी मैया ने अपने पिता की तरफ देखा तो भी समक राजा ने तुरंत अपने अस्रू को साफ कर लिया कहीं बेटी ने देख लिये मेरे अस्रू तो बेटी मरा सस्वाल नहीं जा पाएगी आज मा को संदर्शेख दे जाती है मानिये दुलारी मेरा कहना हो इश भाती रहना जाके सस्वराल में मानिये दुलारी मेरा कहना इश भाती रहना जाके सस्वराल में मानिये दुलारी मेरा कहना इश भाती रहना जाके सस्वराल में मानिये दुलारी मेरा कहिना इसे भाती रहना जाके सरसुरण सब कुछ पढ़ेगा बेटी सेहना पर कुछ मत कहना जाके से सुराएगा सब कुछ पढ़ेगा बेटी सेहना लेकिन कभी अपने मुख से कुछ पढ़ेगा छोड़े के चली है बेटी पाबुल का अंगना छोड़े के चली है बेटी पाबुल का अंगना संग की सहेली कोई जाए तेरे संगना संग की सहेली तेरी जाए कोई संगना अपने घर की आनवान रखना बेटी स्वाभिमान अपने घर की आनवान रखना बेटी स्वाभिमान अपने घर की आनवान रखना बेटी स्वाभिमान इस बाती रहन जाकि सर्सुलाल में मल्यो नारी मेरा वहना इस बाती रहना जाकि सर्सुलाल में आनके सर्सुलाल में और माता के समाने अपनी सासुझी को माने ना माता के समाने अपनी सासुझी को माने ना माता के समान अपने सासु जी को मानना माता के समान अपने सासु जी को मानना पिता के समान अपने सासु जी को जानना पिता के समान अपने सासु जी को जानना पिता के समान अपने ससर जी को जानना जिठानी का आदर करना तौरानी से प्यार करना इनी को समझना अपनी बेहना इश्भाती रहना जाके सरसुरा लो जिठानी दोलानी देरा खरना इसे भाती रहना जाके सरसुरा लो सब कुछ पड़ेगा बेटी सहना पर कुछ मत कहना जाके सरसुरा लो सब कुछ पड़ेगा बेटी सहना पर कुछ मत कहना जाके सरसुरा लो में क्कुछ पड़ेगा भी कampa कुछ बेक ह् सब्सक्राभ मैं कर दो कर दो कर दो और बेटी कभी कभी सासो तेरी कड़ बोलेगी कभी कभी सासो तेरी कड़ में बोलेगी मार मार ताने तेरे हिदय को भी छूलेगी मार मार ताने तेरे हिदय को भी छूलेगी मुह मत खोले ना तू कुछ मत बोले ना तू और मुह मत बोले ना तू कुछ मत बोले ना तू नीचे को जुकाए रही ओ ने ना इश्भाती रहना जाकी से सुराल में पानि हूँ तुलाली मेरा कहना आती रहना जाकी से सुराल में कंचिश्री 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 होठों की लाली तेरी मधुर्मुश कान होए भलाई की विनिया तेरी नेकी की नथनिया तेरी लज्जा है तेरी तेरा कहना वाई शभाती रहना जाके ससुरान में माने दुलारी मेरा कहना इस भाती रहना जाके ससुरान में माने दुलारी मेरा कहना जाके ससुरान में सभाती रहना जाके संसुराल में मानिये दुलारी मेरा कहना और इस भाती रहना जाके संसुराल बेटी सब कुछ पड़ेगा बेटी सेहना पर कुछ मत कहना जाके संसुराल बेटी बड़े भाव से बड़े प्रेम से सबसे बना करके रखना बड़े प्रेम से अपने ससुराल बेटी रहना माहरुक मणी को सुन्दर्शेख देगे सुन्दर्शिक्षा देगे दीरे दीरे परंपराय आंगे बढ़िये अब कुमर कल्यों भी होना है माराज तो प्रभु जैसे ही बोजन करने के लिए बैठे तो आज कुंडल पुर की सारी माताएं प्रभु को घेर करके खड़ी हो गए और आज से सब एक स्वन में प्रभु को गारी देने लगी गारी सुनाने लगी आप सुनाते ओना बरातियों को दुला सरकार को गारियों सुनाते हो तो आज माराज प्रभु को भी नहीं छोड़ा मताओं ने तो प्रभु को भी सुना दी अरे मुकुट्टी धरिशाबुरे रे लाला दोई बापन के जाए मुकुट्टी धरिशाबुरे रे लाला दोई बापन के जाए और एक बाप मतुरा बसे रे लाला दूजो ब्रिंदावन धां द्वारिका में वशुदेव जी और ब्रिंदावन में नंद जी है कुंडलपुर के माता है कहने लगी चलो यहां तक तो ठीक था लेकिन हाथ तो तब हो गई कब जब बहन सुपत्रा आप की रे लाला और भई अर्जुन की बाप अरे बहन सुपत्रा आप की रे लाला भई अर्जुन की बाप कुंडलपुर की माता है कहने लगी हद तो तब हो गई जब बहन सुपत्रा आप की रे लाला भई अर्जुन की बाप कनया की बहन कौन है शुपत्रा जी सुपत्रा जी के विवाय अर्जुन जी के साथ हुआ अर्जुन जी और प्रभु का क्या रिस्ता है अर्जुन जी कुंति मया के बिटे है कुंति मया प्रभु की बुआ है तो बुआ के लड़के हुए तो बुआ के लड़के के साथ तो भाई का सम्मंद होता है माराज जब कनिया के भाई तो कनिया की बेहन सुबद्रा के भी अरजुन जी भाई ही हुए खुंडलपन की माता है बोली मैं आपका खांदान तो ऐसा है जहाँ पर अपनी बेहनों के साथ भी विवाय कर लिया जाता है अरे बहन सुबद्राप की रे लाला भाई अरे जुन की मा चलो ये भी ठीक था लेकिन जब कुन्ती बुवासुत जन्योरे करड़ कुवारे में भैसर ना हद तो और जादा तब हो गई मारा जब कुन्ती मया तुम्हारी बुवारे में ही एक लाला को जन्म दे दिया ऐसा खांदान है आपका हरे मुखुट धर शाब रे रे लाला दोई बापन के जाए कुंडलपुर की माता हैं बोले चलो यहां तक ठीक था लेकिन और ज्यादा हद कब हो गई जब गोरे पस देव देव की रे लाला यहां तक की गोरे हैं बलरा चलो मान लेता है कि आपको जन्म देने वाले आपकी माता पिता वश्यदैव और देव की जी तो वश्या देव की जी दोनों गोरे यहां तक लिए आपके भैया बलराम जी भी गोरे हैं लेकिन आप क्यूं काले हैं महराश यह माजना एक समझ में नहीं आता है अरे गोरे बस द्योदे विकी रे लाला गोरे हैं बलरां और अरे तुम कारे का से भए रे लाला याद तो ठीक नकाम मुकुट धर्शा मुरे रे लाला दोई पापन के जाए माता पिता गोरे और आपका ले यह कनेक्शन कुछ समझ में नहीं आता प्रभू आपका अंत में इतनी खरी खोटी सुनाने के बाद कुंडलपुर की माता हैं इतनी चतुर है माराज माताइं क्या करती हैं विवाय में पहले तो खूब दम से गारिया सुनाएंगी और बाद में इतना मीठा बोलेंगी कि मारा सक्कर भी फीकी पड़ जाए कुंडलपुर की माताएं में भी ये चतुराई आ गई कुंडलपुर की माताएं भी पहुत चतुर है इतनी सब सुनाने के बाद अंत में कहती हैं अरे हिल में ले गारी दे रही रे लाला कुंडल पुर की बाद सो इनको बुरो न मानियों रे लाला सुन्दर माध वुश्या मो कुट्टि धरी शाब रे रे लाला तो ही बाद मन के जाएं माताओं ने इतने प्रेम से गारी सुना दी और अंत में कहती हैं के हिल मिल गारी दे रही रे लाला कुंडल पुर की बाद इसलिए सो इनको बुरो न मानियों सुन्दर माध वुश्या मो अंत में छमा भी मांग ली पहले तो गुप सुना ली भू की विभाई की हर एक परंपरा हर एक रीती बहुत ही विधी विधान से संपन बंदी हैं अंत में जब विदाई की घड़ी आई है आज महराज सब के चहरे पर उदासे चाह गए विभाई में तो बहुत आनिंद किया अब जो अंत की रीती है जो समापन की रीती है वो कैसे फूर करें बेटी को विधा कैसे करते हैं जब आप अपनी बेटी को घर से विदा करते हैं, तो उस समय क्या दर्द होता है, किस प्रकार का दर्द होता है, वो वही बता सकते हैं, जिन्होंने अपनी बेटी को विदा किया है माहरुप मड़ी है, अपनी सक्यों के गले लग करके आज फूट फूट करके रोती है, माता पिता से, प्रेम से मिलती है बीस्मक राजा, मा के समक्ष मिलकुल नहीं रोती है जब बेटी को विदा कर दिया, तो फिर एकांत में जाकर के राजा, फूट फूट करके रोती है पिता ही इतने गंबीर होते हैं, जो कभी भी बेटी के समक्ष नहीं रोती है, माहराज जब हमारे राम जी मा को लेने के लिए जब जनक पुर गए जब मा की विदा होने लगी तो महराज जनक पुर की माताओं ने राम जी शे क्या कहा था जनक पुर की माताओं राम जी को लालच देती है राम जी को बहुत प्रकार से मनाती है कि हे राम जी आप मागों लेकर के दूर मत जाएए यही मिथला में ही रह जाएए महराज अरे ए पहुना यही मिथले में रहुना ए पहुना यही मिथले में रहुना बहु सुन्तर भाव है जनक बुर्गी पाता है राम जी को नाना फुकार से मनाती है यही रुख जाएए लेकिन हमारी मागों लेकर हमारी सक्की को लेकर हमारी बेटी को लेकर के मत जाएए ए पहुना यही मिथले में रहुना ए पहुना यही मिथले में रहुना जो नर सुखवा ससुरारी में तो नह सुखवा कहुना ए पहुना यही मिथले में रहुना आज जनक पूर की माताएं कहती हैं कि जोनर सुकवा ससुरारी में तोनों सुकवा कहुना भाईयों के लिए हैं ये लाएंग अब जो ससुराल के जिसने मजे लिए हैं वो बता सकते हैं कि ससुराल में कितने ठाट रहते हैं माराज हर पांच मिट में नमकीन बिस्केट लिए लो फिर बोलो हर पांच मिट में स्वागत सत्कार जो स्वागत सत्कार सुसर्वान में होता है वो कहीं नहीं होता आज महराद मात्माएं राम जी को लालच देने लगे हम आपके साथ क्या-क्या करेंगे रोज सवेरे उबटन मलके इतर से नह वाईगो रोज सवेरे उबटन मलके इतर से नह वाईगो रोज सवेरे उबटन मलके इतर से नह वाईगो एक महीना के भीतर करिया से गोर बनाएगो गारेंटी से एक महीने के अंदर गोडा कर देंगे एक महीना के भीतर करिया से गोर बनाएगो एक महीना के भीतर करिया से गोर बनाएगो जुद कहते ना मानी कर ने कर ने कर ने कर देंगो मोगा एक दे हुना ए पहुना एही मिधले मेरा हुना ए पहुना एही मिधले मेरा हुना ए पहुना एही मिधले मेरा हुना कर दो कर दो और क्या क्या करेंगे नितन वीन मन भावन वेंजन परसति कंचन थारी नितन वीन मन भावन वेंजन परसति कंचन थारी स्वाद भूक बढ़ जाई सुन सारी सरहज के गारी स्वाद भूक बढ़ जाई सुन सारी सरहज के गारी स्वाद भूक बढ़ जाई सुन सारी सरहज के गारी स्वाद भूक बढ़ हम करवच चोड़ी ओ बार बार हम करवच चोड़ी ओ स्वाद भूक बार हम करवच चोड़ी और कछले हुना ये पोहुना यही मितले मेर रहूना ये पहुना यही मितले में रहुना ये पहुना यही मितले में रहुना ये पहुना ये पहुना ये पहुना ये पहुना ये पहुना ये पहुना सावन में कजरी गागा कर जूला रोज जुलाएब सावन में कजरी गागा कर जूला रोज जुलाएब सावन में कजरी गागा रोज जुलाएब सावन ये पहुना ये पहुना ये पहुना ये पहुना सावन में कजरी गागा रोज जुलाएब सावन में कजरी गागा रोज जुलाएब ऑन्मी क्जद जुलाएब स्लक्राइब सावन जुलास सावन में जुलाएब सावन जुलाइब सिं दी के नंथ कर जाओ शर्वन पर ताप के आपन जाने पर ताप के आपन जाने पर ताप के आपन जाने मिथले में रहूना कि क्यों कि कोई भी राम जी को और सीता मया को अपने नेत्रों से अपने समक्ष अपने से दूर कोई भी नहीं करना चाहता था लेकिन कहते हैं बेटी तो परायधन है महराज एक नाएगिन तो जाना ही है आज मा की विदा हुई है ससुराल में बहुत प्रेम से सब के साथ सामाजिश बना करके मा रहती है रुकमणी मया बड़ों का सम्मान करती है जबके वो साक्षात लक्षमी का अवतार है लेकिन अपने से बड़ों का सदेव सम्मान करती है छोटों से सदेव प्रेम करती है जो माता पिता ने सिखाया सब का पालन आजमारों बड़ी करने लगी शुकदेव जी कहते हैं प्रभू के आठ विभाय तो एक एक करके हुए आठ विभाय एक एक करके हुए प्रभू के और जो 16100 विभाय है वो एक साथ ही संपन हो गये शुकदेव जी कहते हैं प्रभू ने अपने जीवन में आठ विभाय एक करके किये और किने विवाय कि वो सीधे विवाय कि माराज कोई तैयारी नहीं कोई कुछ नहीं जब भी हुआ प्रभू का सीधा विवाय हुआ कि सुखदेव जी कहते हैं कि एक बार की बाद है भौमाशु नामक एक असुर्था उसको प्रभू से वर्दान प्राप्ति था कि जब तक कोई व्यक्ति अपनी पत्नी के साथ मिलकर के उसका वद्ध नहीं करेगा तब तक कि उसकी मिर्ट्यू नहीं होगी वर्दान प्राप्ति था तो वो सबसे विवाय करने लगा राजा महराजाओं को युद्ध में परास्त करता था और बदले में उनकी कन्याओं का हरन कर लेता है महराज हरन करते करते उन कन्याओं को लाते लाते संख्या हो गई 16100 जैसे उन सभी को विदित हुआ कि प्रभु पधार चुके है प्रभु आए आ गए है आज सभी सोला हजार एक सो सभी कन्याएं एक स्वर में भगवान को भुलाने लगें कि किष्णायवा शुदेवाय देव की नंदनाय चांद नंद गोप कुमाराय गोविंद नमो नमहा सब एक स्वर में भगवान को बुलाने लगें है वाशुदेवाय है नंदनन्द सबके सुनते हो सबके रक्षा करते हो तो क्या आपको हमारे स्वर नहीं सुनाई देते हैं आईए हमारी रक्षा कीजे और यदि आज आप हमारे बुलाने पर नहीं आए तो हम सारी की सारी यहीं पर अपने प्राण त्याग देंगे जैसे ही प्रभू ने सुना कि यह तो प्राण त्याग दे पर महराज उतारू हो गई आज प्रभू शत्यभामा के साथ उस दित्य का संघार करने के लिए आते हैं सत्यभामा जी के साथ मिलकर के प्रभू ने उसे दित्य का संघार किया और सभी को मुक्ति किया प्रभू कहने लगे आप सभी स्वतंत्र हैं अब जाईए अपने अपने घर को जाईए सभी कहने लगे एक बात पताईए हम कौन से घर को चली जाए प्रभु कहने लगे प्रिमाता पिता के घर जाई आज सभी कहने लगे एक स्वर में महराज एक बात बताई यदि ये संसार की किसी की भी बेटी एक रात घरवालों के बिना बताए घरवालों से बिना कहे यदि किसी की बेटी एक रात्री के लिए एक रात्री उनसे अलग रहती है दूर रहती है तो महराजी प्राता काल होते ही ये समाज उसपर लांचन लगाने रगता है उसको बदनाव कर देता है अरे हमारे जीवन में तो एक नहीं कई अनेक नहीं है कि जब हम अपने माता पिता के घर में नहीं थी तो एक बात बताईए हमें कौम स्विकार करेगा क्या ये समाज हमें स्विकार करेगा नहीं चलो मान लिया कि माता पिता हमें स्विकार कर ले कर सकते हैं माता पिता का है बहुत कोमल होता है लेकिन एक बात बताईए क्या हम आज जीवन अपने माता पिता के घर में ही रहेंगी हमसे कौन विभाय करेगा अरे जिन्होंने इतनी रातें एक असुर के साथ बिताई हो उनसे कौन विभाय करना चाहेगा प्रभू हमारे जीवन में तो दो ही रास्ते सेस रहे गए कौन से दो रास्ते कि या तो हम बुरे माल्क पर चली जाएं और या हम अपने प्राणत्यागते बताईए इन दोनों रास्तों में से कौन सा रास्ता आपना ले बुरे माल्क पर चली जाएं या अपने प्राणत्यागते प्रभु ने देखा ये तो बहुत ही दुखित है प्रभु कहने लगे अरे अरे ये सब करने की कोई आउश्चत नहीं ऐसा करो सब के घर को छोड़ो और हमारी ही घर में विराजमान हो जाओ सबी कहने लगी ऐसे ही अपने घर में रख लोगे तो फिर लोग आपको भी अच्छा नहीं कहेंगे लोग आपको भी बद्राम कर देंगे यदि ऐसे ही अपने घर ले गए हमें तो आज प्रभु कहने लगे तो ठीक है हम अभी आप सबसे भुभाय करते हैं और आज 16100 से एक स याग प्रभु ने एक उरत में ही विभाय संपन्न किया और प्रभु की अरधांगनियों की पत्नियों की संख्या होगी 16108 याग कल्योग में एक ना समले माराज ये कल्योग के प्राणी एक को नहीं समाल पाते और हमारे प्रभु ने 16108 को समाला इसलिए तो भगवान कहल आते हैं यदि आप लोग 16108 को समालने लगो तो आप लोग भगवान ना बन जाओ माराज एक की मनों कामना की पूर्ति नहीं कर सकते प्रभु 16108 की पूर्ति कैसे करते हों अगर एक देवी जी की कोई कामना अधूरी रह गई पूरी ना हुई तो समझ लो की रात्तरी का मोजन ठंडा ही मिलेगा और यदि कामना पूर्ण हो गई तो गर्मा गरम मोजन अगराज प्रभु ने सभी 16108 पत्नियों के लिए एक एक भवन बना दिया और सब को एक भवन दे दिया रहने के लिए कहने लेगे चलो सब एक साथ रहो 16108 स्वरूप बनाए है और सब के साथ पटेक पत्नी के साथ अलग अलग रूप में रहते है एक दिन की बात है नारज जी ने सोचा सब के घर में फूट डाल दी सब के घर में लडाई करवा दी लेकिन प्रभू श्री कुष्ण का घर ऐसा है जिनके घर में अभी तक पुष्ण नहीं किया नारज जी ने सोचा कि प्रभू के तो 16,108 विभाय हुए है तो उनके घर में लडाई जगड़ा करवाने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा आज नारज जी सत्थ भामाजी के पास पहुँच ग़े औंढ़ी सोचने लगे रुकमनी जी उनकी धरम पत्नी एं तो रुकमनी जी के पास ज्यादा रहते हों के प्रहुू तो सत्य भामा के पास चलते हैं उनके कानों को भरते हैं सत्य भामा के कक्ष में पहुंचे नारे जी तो देखा कि प्रभू तो वहाँ विराजवान अच्छा अच्छा तो सत्य भामा के पास बैटे चलो कालिंदी के पास चलते हैं में कालिनolutions के पास गए थो वहां भ कुछ हुए अच्छा इतनी जन्दी यहां भी आ गए आल कालिनदी जी कट जैसे भगवन को देखा तो इसके बाद जांवती जी के पास गए और चलो इनके कान भरते हैं वहां गए तो वहां भी भगवन आज नारज जी ने 16108 भवन भूम लिए और आज हर भवन में पिटेक कक्ष में नारज जी क्या दिखते हैं कि प्रभू अपनी पिटेक पत्मी के साथ अलग-अलग क्रिया करते हुए पाए गए नारज जी की चलते चलते पेर दुखने लगे नारज जी ने आथ लोड़के प्रभू से छबाया अगज, नार जी ने सोचा जो काम यहां करने आए हैं वो तो नहीं हो सकता Puta प्रभू में शारे से का नारज जी जो दाल गलाने आये ते वह यहां नहीं गलेगे अपनी सभी पत्नियों का मनुरत सफल करते हैं एक पती का ये धर्म है कि अपनी पत्नी की हर एक इक्षा का ध्यान रखे और एक पत्नी का भी यही धर्म बनता है कि अपनी पत्नी की परिस्थिती को समझ करके कोई काम ना रखे पहले अपने पती की सामर्थ को समझे उनकी सक्ति को समझे और जितनी उनकी सामर्थ है जितनी उनकी सक्ति है उस हिसाब से अपनी कुछ काम ना रखिए कि यह नहीं माराज की पَड़ोसन का देख लिया कि देखो पड़ोसी के पती ने नो लखाहार दिया है तो हमें भी अपने पतिदेव से वही मंगवाना नहीं सामर्थ देखके सक्ति देखकर के छंपा देखकर के अपने पती का साथ दीजिए और उनके साथ जैसे वो रहे हैं वैसे में अपना जीवन यापना कीजिए यही एक पत्मी का कर्तव्य बनता है धर्धा बनता है इसके बाद सुकदेव जी परिक्षि जिसे कहने लगे है राजन अब हम आपको एक ऐसे भक्त की कथा सुनाने के लिए जा रहे हैं जिस भक्त ने कभी भी भगवान से कुछ नहीं मांगा निश्वार्थ भाव से निश्कामना की भावना रख करके जिस ने आजीवन भगवान का भजन किया और वो भक्त कोई और नहीं हमारे शुदामा जी है शुदामा जी एक ब्राम्भर थे कई लोग कहते हैं कि सुदामा जी गरीब थे कितने भक्त ऐसे हैं जो मांते हैं कि सुदामा जी गरीब थे प्यारे भक्तों सुदामा जी गरीब नहीं थे क्यूं क्यूं क्यूंकि धन से गरीब विक्ति को गरीब नहीं कहेंगे सच्चा गरीब कौन है जिसकी अलवारी तिजोरी भरे बड़ी है लेकिन मन इतना सा है जो मन से गरीब है वो गरीब कहलाता है मराज धन से जो गरीब वो गरीब नहीं है मन बड़ाना चाहिए सुदामा जी के पास धन भले ही नहों लेकिन सुदामा जी के पास मन बहुत था बक्ति भाव बहुत था सुदामा जी को हम गरीब नहीं कहसे अरे माराज मेरी दृष्टी में तो सुदामा जी के जितना कोई अमीर नहीं हो सकता सुदामा जी ने वो धन एकत्रत किया अपने जीवन में जो धन सबसे बहुंगूल्य है इस संसार का धन उनोंने एकत्रत नहीं किया राम रतन धन उनोंने एकत्रत किया है सुदामा जी के पास राम अरदंधन इतना था कि इस संसार के किसी भी प्राणी के पास नहीं हो सकता महराज धन से गरीब गरीब नहीं है मन का गरीब गरीब है महराज मन से जो छोटा है वो गरीव है सुदामा जी एक ब्राव्हर्ट थे विक्षा मांगते थे और जो मिल जाए उसी से भगवान का पुशान लगाते थे उसी से माराज दान करते थे गाय को भोजन भी उसी से कराना है अपने बच्चों का अपने परिवार का पालग पॉशन भी उसी से करना है संतों को भोजन भी उसी से कराना है और बाद में यदि कुछ सेस रह गया तो फिर सुदामा जी उसको पाते थे चार दिन हो गए सुदामा जी के घर में चूला नहीं जला बच्चे भूग से बिलखने लगे जलका पार करके बच्चे रहने लगे सुदामा जी परिशान आसरा इस जहां का मिले ना मिले मुझे को तेरा सहारा सदा चाहिए सुदामा जी सब भगवान पर छोड़ते थे विक्षा मांगने है तू अपने नगर में आये इतने में सुदामा जी की कुटिया में एक संत जी का आगमन हो गया देवी भिक्षाम देही सुदामा जी की पत्नी सुसीला जी कुटिया से बाहर राई सुसीला जी कहने लगी है महत्मान मैं आपको क्या दे देगा मेरे घर में चार दिन से चूला नहीं जला है घर में अन्य का एक वीदाना नहीं है लेकिन हाँ पिर्तिक्षा कीजिए मेरे पत्नेव भिक्षा मांगने हितों गए हुए है वो लोट करके आते ही होंगे और वो जो लेकर के आएंगे जो भिक्षा लेकर के वो आएंगे उसमेंसे आपने लेना और वही हम अपने बच्चों को खिलादा ये मन है माराज, अपना मन पड़ा रखिए सुसीला जी के बच्चों ने चार दिन से भोजन ने किया सुसीला जी संत जी से कहने लगी भिक्षा से जो आ जाएगा उसका आधा आप रख लेना और आधे से हम अपने बच्चों का पेट भर देंगे ये दांग देने की भावना ये होती है माराज ऐसी भावना रखिए ऐसा दांग कीजिए आज संत जी ने जब ये स्वन सुने तो संत जी कहने लगे देवी आपके घर में खाने पीने की कमी अरे आपके पती तो द्वारिका के राजा श्री कृष्ण के मित्र हैं इतने बड़े राजा के मित्र होने के बावजूद भी आपके घर में धन की कमी हो गई अन्य की कमी हो गई ये तो बहुत ही आश्र जिकित बात है सुसीला ने सुना श्री कृष्ण मेरे पती की मित्र है संत जी जब ये बता करके गए तो सुसीला के मन में थोड़ा सा लालच जागरत हो के क्यों क्योंकि एक मा है महराज और एक मा अपने बच्चों के लिए कुछ भी कर सकती है वो मा देख रही है कि मेरे बच्चों ने चार्ट दिन से भोशन नहीं किया और बच्चों के प्रेम में आ करके मम्ता में भर करके आज वो माँ अपने पती के पास गए सुदामा जीसिस जिलाजी कहनी लगी सुआमी चार दिन से घर में चुना नहीं चलिए आज मैंने एक बात जानी है क्या पूल सत्य है द्वारिका के राजा श्रीकर्ष्ण क्या आपके मित्र है जाए उनसे साहता मांग ये वो साहता हमानी कोई साहता कर दे सुदामा जी कहने लगे सुशीले तुम्हारे अंदर ये भावना कब से जाकरत हो गई इतने वर्षों के बाद यदि तुमने मित्र से मिलने की बात कही तो किस भावना से कही कि मैं उसके पास कुछ मांगने के लिए जाओ देवी मैं भूका रह करके प्राण त्याग सकता हूँ लेकिन मैं कनहिया के पास कभी भी कुछ मांगने के लिए नहीं जाओ सुसीला जी ने सोचा यदि मांगने की भावना से इनको जाने के लिए कहा तो ये कदाब भी नहीं जाएंगे सुसिला जी कहने लगी नहीं स्वामी जरूरी नहीं कि आप मांगो बस मेरे कहने का तो यही भाव था कि वर्षों फीत गए अपने बच्पन के मित्र से नहीं मिले तो मिलकर के आओ सुदामा जी कहने लगी यदि मिले के भाव से भेज रही हो तो हम अवश्च जाएंगे सुसिला जी ने सोचा ये तो अपनी दसा के बारे में अपनी हालत के बारे में ये कुछ नहीं कहेंगे हमें ही कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि प्रभू समझ जाएं कि सुदामा जी के घर में खाने के लिए भोज़न भी नहीं अनि भी नहीं है सुसीला जी पड़ौस के चार घरों में गई है और पितेख घर से एक एक मुठी तंदूर ले करके आई एक मुठी चावा ले करके आई प्यारे वक्तों सुदामाँ जी की पत्नी थी सुसीला जी एक ब्रामगर की पत्नी थी और यदी सुसीला जी चाहती तो पुर्टेक घर से एक-एक कुंटल तंदुल भी ला सकती थी उनको दे सकते थी सब लोग उनको देते भी यदी वो मांगती थी फिर सुसीला जी ने पिरतेक घर से एक-एक मुठी तंदुल ही क्यों मांगे? सुसीला जी ने एक-एक मुठी तंदुल इसलिए मांगे सुसीला जी ने सोचा ये जब चार घर के मांगे हुए चावण हम भेंट सरुक उनके लिए भेजेंगे वो जब इनको देखेंगे तो वो समझ जाएंगे कि सुदामा के घर में तो स्वयम के तंदुल भी नहीं है महरा चार घर से मांग करके लाया है मेरे लिए क्यों? क्योंकि चार घर के मांगी हुई चावल देखने से ही पता चल जालता है किसी की घर के किसी प्रकार के किसी के घर के किसी प्रकार के किसी लिए एक एक उठी तंद मांगे एक फटे से वस्तर में बांग दिये अपने पती को देते हुए सुसीला जी कहने लगी यह अपने मित्र को हमारी तरफ से भेड़ देना और एक समाचार भी है एक माह दोए पाख में एक माह दोए पाख में दोए कादशी होए और सो प्रभुदीन दयालने नित्य प्रतिदीधीप बस अपने मित्र से एही कहें देना कि एक महा दोए पाख में दोएक आदशी होए और कहते हैं कि यदि कोई एक एक आदशी का ब्रत्भी कर ले तो भगवान उसकी हर एक एकशा को पूड करते हैं प्रवु एक एकादशी का ब्रत करने के बाद इतना फल देते हो तो जिनके घर में नित्य कादशी हो रही है तो मेरी क्यों नहीं सुझे बसे इतना समाचार अपने मित्र से कहते हैं सुदामा जी पॉट्ली को दवाए हुए चले जा रही है सुदामा जी की हालत क्या है सीस पगाई न जगातने में प्रभुवान को आये वसे के ही ग्राइ धोति फटी सिलटी दुपटी अर उपाये उपा नहकी नहीं श्याँ सीस पर कोई पगड़ी नहीं है तनपे वस्त्र के नाम पर एक फटी हुई धोती है जिसको सुदामा जी नीचे से पहने हुए है और उसका एक छोड़ उपर से निकाल के बगल में पोटली दबाए सीस पगाना जगातन में प्रभु आने को आय वसे कहीं ग्रामा धोती फटी सी लटी दुपटी अर उपाय उपा नहकी नहीं श्याँ पैरों में कोई चरल पादुका नहीं नंगे पैर अपने बच्पन के मित्र से मिलने के लिए चलते हैं सुदामा जी महराराज सुदामा जी की हालत अपनी दर्दनी है कि कोई देख भी नहीं सकता बाराज सुदामा जी के चलते चलते पैरों में च्छाले पड़ गए वो च्छाले फूट गए और उनके अंधर कंकड और कांटे चुग गए रक्त की धार लगी है सुदामा जी के पैरों से लेकिन मन में मन में और मुक पर प्रशन लता है कोई दुख नहीं माहराज क्यों क्योंकि बच्छपन के मित्र से मिलने जा रहे है लेकिन सुदामा जी के हालत बहुत ही दर्दनी है त्वारी खड़ो दुझ दुल वजदे रहो चक सुब सुधाया भिरा पूछत दीन दयाल कुधाम पूछत दीन दयाल कुधाम और बताबत आपनो नाम शुदा दौर पर पहुँच गए दौर पाल से कहा की कनिया से कहो कि उटके बच्छपन का मित्र सुधामा उंसे मिलने आया है दौर पाल बहुत आश्चर चिकी थोकर की सुधामा जी को देखता है यह बच्छपन की मित्र है फिर सोचनी लगा द्वारपाल कि हमारे टेड़ी टांग वाले तो महराज बड़े ही बिचितर है उनके तो खेल ही निराले हैं महराज हो सकता है ये उनकी सच में मित्र हो आज द्वारपाल अंधर गया और कनिया को सारा बितांत बता दिया जैसी कनिया ने सुना कि बच्पन का मित्र आया है और कौन सुदामा आज महराज कनिया पीता मर ओढ़ना भूल गए चरन पादु का पहन ना भूल गए देखि सुदामा की दीन दसा करुणा करके करुणा निधिरो और पानी पराथि को हात छो नहीं पानी पराथि को हात छो नहीं नैनन के जलसों पगधो नैनन के जलसों पगधो अर्शी से पगाना जगातने में प्रभु आने को आए बसके ही ग्रामा ठोती पटी सी लटी दूपटी परों पाये उपाना है की में निशाना ठोती दूपटी अरथाये उपाना है की नहीं पाना शीशे पगाना जगातने में प्रभु आने को आए बसके ही ग्रामा ठोती पटी दूपटी अरथाये उपाना है की में नाना त्वारी खड़ों दूझे दुर्वाईले देखे त्वारी खड़ों दूझे दुर्वाईले देखे रहोचकी सुपसुदा अभी रामा पूछते दीने दैयादे को रामों पतावत ते आपन आपूचते दीने दैयादे को रामों पतावत ते आपनु रामर सुदा देखी सुधा मंकी दीने दसा के जो पानी और परात्म गाया था मारुखमडी इसलिकी जाओ प्रामुड देटा के चड़नों को पखारना है वो माराज धरा का धरा रह गया है कब जब हमारे कनहिया ने सुधा माजी के पैरो की हालत को देखा रक्त की धाल करके हुए है कंकड काटे चुबे हुए है लेकिन सुधा माजी के मुपर कोई दुख नहीं कोई छिंता नहीं सुधामा जी तो इतना मुस्कुरा रहे है मानौ उनको दर्दों से उस चोड़ से सुधामा जी को जैसे कोई सुख मिल रहा ऐसे म्शुरा रहे है श्रिमत भाग्वत कथा के अन्तर गत्तो सीधा प्रहू के कक्ष तक सुधामा जी गया लेकिन नरूत्म जी ने एक सुन्दर भाव सजाया है उस भाव से भी हम श्रबड करेंगे कहते हैं जब सुदामा जी चले जा रहे थे तो सुदामा जी को ऐसे लगा जैसे कि कनिया को जादा ही दूर जाके बस गया हूँ तूर नगरी अरे तूर नगरी बड़ी तूर नगरी काना कैसे आउरे कनाए, कैसे आउरे कनाए, तीरी द्वारी का नगरी, पढधी दूर नगरी काना, दूर नगरी, पढधी दूर नगरी कर दो कर दो जब प्रभु की गोपिया जब प्रभु से मिल्ले के लिए जाती थी तुम उनका क्या भाव रहता था कित मर्थुरावत कोकुल नगरी कित मर्थुरावत कोकुल नगरी कित मर्थुरावत कोकुल नगरी पीछ में जमनाजी पीछ में जमनाजी वहें गहरी कित मर्थुरावत कोकुल नगरी कित मर्थुरावत कोकुल नगरी कित मर्थुरावत कोकुल नगरी तेरी नगरी में काना जोर वह रहता यूद कोकुल नगरी तेरी नगरी में काना चोर बसत है तेरी नगरी में काना चोर बसत है चीन लेवे मारी नथ दूलरी बड़ी दूर नगरी खाना तेरी नगरी में काना चोर बसत है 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 आज कोपिया क्या कहने लगी जब कोपिया प्रभू से मिलने जाती थी तो कहती है राज को आउं तो काना कर मुह लागे दिन में आउं तो काना दिन में आउं तो देखे सारी नगरी बड़ी दूर नगरी आउं तो कहती है मेरा वाई गाले इर धर के नुड़ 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 निराबाई गावे, किरधर के नुड़ तुम्हे तरस्बिन में तो, तुम्हे तरस्बिन में तो हो गई पादरी पड़े तूर नागेजी पड़े दूर नागेजी पड़े दूर नागेजी पड़े दूर नागेजी आज प्रभु को याद करते करते सुदामा जी की नया पार हो गई माराज सुदामा जी पहुँचे आज दूरिका में पहुँच करके सुदामा जी ने देखा कि माराज दूरिका में तो कंचन भवन बने हुए हैं आज जैसे ही सुदामा जी ने मुझे सब कुछ देखा तो सुदामा जी की मती तो माराज चक्रा गए सुदामा जी ने सोचा लगता है करने यह बहुत बड़ो राजा है गव है तो शायद मुझे भूल भी गया होगा सुदामा जी ने पहले तो मन में विचार बनाया अरे हो सकता है कि मुझे भूल गया हो ऐसा करते हैं लौट शक्ते हैं विचार बना लिया कि लौट जाते हैं फिर सोचने लगे नहीं अब यहां तक आही गए है तो एक बार तो उसे देख लूँ एक बार तो उसे निहाड़ू वो भले ही मुझे ना पहचाने लेकिन मैं तो उसे देख लूँगा हिम्मत बांध करके सुदामा जी आगे पढ़े द्वार पर पहुचे द्वार बाल में रोक दिया रे कहां जाते हो? कौन हो? प्रामब देवता हो प्रामबों का बहुत सम्पान करते हैं हमारे प्रहू हमारे महराज जाहिए भंडारे में प्रशाद पाईए सेवा है महाँ आपके लिए यहाँ कहां चले आ रहे हो? सुदामा जी बोले हम भंडारा पाने नहीं आए हम कनिया से मिल नहीं कहां है मेरा कनिया? आज जैसे ही द्वारपाल ने ये नाम सुना तो बोले महराज आप गलिस जगह आ चुके यहाँ आपके कोई कनिया नहीं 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 रहते अच्छा प्र यहाँ पे कौन रहे है? अच्छा अच्छा अरे लालाओ या तो हमने बच्पन की बात है कहवे कि हम बाकू कनिया कहवे लेकिन बाकू सही नाम तो श्री किष्णिचंद्र ठापूर है स्री किष्णिचंद्र बोलते हैं उसे जानते हो अच्छा अच्छा यह तो हमारी महराज का नाम है यह तुम उनका कैसा बिष्चतर नाम ले रहे हो खन्हिया खन्ह उनका नाम भी नहीं पता उनका नाम है उनका श्री स्री एक हज़ाराट श्री महराज अ bear डिवारिका ध्ही श्री कृ्ष्ड चंदर यह नाम है उनका तुम पता're ही कौन सा नाम दे रहे हो आज सुधामा जी ने मन में सोचा बहुत बढ़ो आदमी है गयो है तो नाम भी बढ़ो बढ़ो कर लियो माहराज सुधामा जी बोले आप तो समझ गए वही चंद्र है ये अब बतादो कहाँ है अच्छा आप कौन है मैं उसके बच्पन का मित्र हूँ नरुत्म जी ने जो भाव सजाया है आईए उस भाव के मात्यम से हम शुर्वन करते हैं सुधामा चर्टी का थाप सुधामा जी द्वारपाल से कहते हैं देखो देखो ये गरीबी ये गरीबी कहा किष्ण के दर पे विश्वास लेके आया हूँ और मेरे बच्पन का यार है मेरा शाम यही सूच के मैं आस लेके आया हूँ अरे त्वार पादो कंधिया से कह दो अरे त्वार पादो कंधिया से कह दो कि मिलने सुधामा करीबा गया है कि मिलने सुधामा करीबा गया है भटकते भटकते ना जानी कहा से भटकते भटकते ना जानी कहा से तुम्हारे महल के करीबा गया है तुम्हारे महल के करीबा गया है नसर पे है पगिडी नदन पे है जामा बता दो कधिया को नाम है सुधामा नसर पे है पगिडी न तन पे है जामा बता दो कधिया को नाम है सुधामा बता दो कधिया को नाम है सुधामा बता दो कधिया को नाम है सुधामा तुम एक बार मुहन से जाकर के कह दो कि मिलने सुधामा तरी बागया है कि मिलने सुधामा तरी बागया है कि मिलने सुधामा तुनते ही दोड़ी चले आए मूहन लगाया गले से सुदामा को मोहन है लगाया गले से सुदामा को मोहन सुनते ही दोडे चले आए मोहन लगाया गले से सुदामा को मोहन कि सुनते ही दोडे चले आए मोहन लगाया गले से सुदामा को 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 मोहन प्रावर्ण अपनी सुदामा पिठाए चरण आसों से शामने धुलाए प्रावर्ण पे अपनी सुदामा पिठाए चरण आसों से शामने धुलाए प्रावर्ण पे अपनी सुदामा पिठाए चरण आसों से शामने धुलाए रुकमणी जी बगल में थे रुकमणी जी ने जब ये सारा द्रश देखा तो आज हुआ रुकमणी को बहुत ही अचमदा ये महमान कैसा अजीबा गया है अरे पारी पानों कनिया से कह दो अरे पारी पानों कनिया से कह दो कि मिलने सुदामा करीबा गया है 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 при Бट वो आज महराज कुर्णिया दोड़े जोड़े गई कहनी यानिया शुद्धामा जी को यदेसे लगाया है आज अतने शिंघ्र गादिये औ быстр्यों में बैठे और टो कि भक्ति की सकती है कि स्वयम सिंगासन पर बिठाल करके सुदामा जी को स्वयम उनके चर्णों में बैठ गए रुक्मणी जी से कहा महा प्रभू आये हुए हैं रामः देलता आये हैं जाओ पराथ और जल लेकर के आओ रुक्मणी जी लेने गए कनिया ने सोचा इतने वर्षों के बाद अपने बच्पन की मित्र से मिले हैं तो कुछ मन की बात का होनी चाहिए और सुदामा जी भरी सभा के बीच में अपने मन की बात नहीं कर पाएं गी इसलिए सुदामा जी को अपने कक्ष में ले गए प्रभू सबसे पहले सुदामा जी को इशनान कराये गया महराज चंदन लगा लगा करके उबटन लगा लगा करके आज सुदामा जी ने सोचा भई इससे पहले ऐसे इशनान तो कभी नहीं की इशनान कराये गया सुन्दर सुन्दर वर्षत धारें कराये गये इसके बाद स्वादिष्ट स्वादिष्ट भूजन कराये गया और आज सुदामा जी को कन्हिया ने अपनी सईया पर लिटा दिया और उस सईया पर लेटने के बाद तो सुदामा जी को ऐसे लगा कि जैसे छीर सागर में आ करके लेट गए हूं महराज आज प्रभू सुदामा जी के चर्णों की तरफ बैठे और आज सुदामा जी के चर्णों को पैरों को दवाने लगे अब बताए इनसे बड़ा अमीर और कुन हो सकता है रुकमणी महिया आई और पंखा करने लगी पंखा इलाने लगी हवा करने लगी अब बताए इनसे बड़ा अमीर कोई हो सकता है जिनको साक्षात लक्ष्मी जी हवा कर रही हो और लक्ष्मी पती जिनके चर्णों को दवा रहे लो तो इनसे बड़ा कोई अमीर व्यक्ति हो सकता है धन्वान व्यक्ति हो सकता है नहीं कन्यया ने सोचा फोड़ी मित्र से वो अपने पन की बाते हो जाए आज कन्यया सुधामा जी से कहने लगी मित्र सबसे पहले एकी बात बताओ विभायवाय है गयो है की ना सुधामा जी ने सूचा ले तारी की ने पहलो प्रश्न की और सीधो विभाय को कियो सुधामा जी बोले हमरे विभाय की तनी कछ जाद ही चिलता है का करनिया बोले नाए नाए ऐसी बात नाए आप बच्वन में बड़े बैराग्यपन की बात करो तो कहीं सच में तो बैरा अगई लाल मैं बन गए विभाई वाय है कि नए सुधामा जीमों नाए-नाए कनिया विभाय टो है वह थीर भावी कुन नाम की नाम है सुसीला वोले बेभाय कर लिया और हमें बुलाया भी नहीं सुदामा जी बोले लाला कुछ परिस्थिती ऐसी जो नहीं बुला पाई अच्छ तू बता तेरों बेभाय भायों की नहीं कनिये बोले हमरी सब बाद में सब इखटी पहले आप अपनी बताओ अच्छा और कनिये एक बात बताओं मुझे यहाँ पे तेरी भावी नहीं भेजो है अच्छा अच्छा भावी जी ने भेजो है अरे जब भावी जी ने भेजो है तो भावी जी ने कचु ना कचु भेंट भी भेजी होईगी आज सुदामा जी ने लाला के कनिया के इतने बड़े ठाट देखे माराज इतने बड़े बड़े भवन देखे जो हर जहाँ पर हर एक चीज सौने की हो हर एक चीज स्वड की हो आज ये सब देखने के बाद सुदामा जी ने अपनी पोटडी को जोड से दबा दिया सुदामा जी बुले नायना कनिया हम रेताइं का है कि हम जो तेरे लिए लागते हम कश्षो नायना कनिया कहने लगे लगता है आप बच्पन की साधी बाते भूल गए सुदामा जी कहने लगे लाला एक एक बात याद है उच कनिया बुले तो फिर वो रात्री याद है जब हम सुखी लगने लेने के लिए जंगल गए और उस समय जब भीषड वर्सत चालू हुई तो हम कैसे डर गए थे हाँ हाँ लाला उस रात्री की तो एक एक बात याद है हम कैसे एक एक ब्रक्ष पड़ चड़ गए कितनी घंगोर वाजिश हो रही थी लाला हम तो डर गए थी कि हम गुरुकुल पहुंच पाएंगे भी कि नहीं करने यह बोले आपको तो सब याद है तो फिर वो भी याद होगा कि कुछ रात्री आपके ठंड में दात कैसे किट-किटा रहे थी सुदामा जी ने सुचा ये तो कोई औरी पूल पट्टी खोलवे वारो है माराज जो चुरा करके चने खाये थे सुदामा जी ने सुचा लगता है ये तो कुछ औरी बोलने वाला है सुदामा जी ने तुरंद बात को बदल दिया सुधामा जी बोले तु बस एक बात बताओ भावी जी ने कच्छू भेजो है सुधामा जी सोचने लगे ले दे करके फिर भावी जी पर आएगे एक बार कह दे कि नहीं लाए तो नहीं लाए बाल बार कूप पूछे आज प्रहु कहने लगे लगता है आप हमारा सुभावु खुल गए श्रियाहीने निलोकेश्मिन श्रियाहीने निलोकेश्मिन ग्रहीते नाधमेन चहां श्रियाहीने निलोकेश्मिन आप हमारा सुभाव भूल गए अरे मुझे तो वो पुस्मों पत्ता भी प्रिय है जो भाव से चड़ाया गया हूं स्रियाहीने निलोकेश्मिन जिसके पास स्री नहीं मुझे तो वो भी प्रिय है बस उसके पास भक्ति भाव होना चाहिए क्योंकि मैं भाव का भूका हूं मुझे भाव चाहिए मुझे 56 प्रकार के वेंजन नहीं चाहिए, मुझे तो सिर्फ भक्तों का भाव चाहिए दुरियोधन के 56 प्रकार के भोगों को त्याग दिया मेरे प्रभू ने और विदुर जी के घर जातर के केले के छिलके खाई क्यूं कि शपन प्रकार के भोगों में वह माहराज स्वाद नहीं था वह भाव नहीं था जो विधराणी के केले के छीलके व्हाश है क्यब प्रभु दुरियोधन के पास पहुचए तो प्रभु ने दुरियॉधन से कहा दुरियोधन भोजन दो अवस्थाओं में किया जाता है कब या तो बड़े जोर की भूक लगें तो भोजन किया जाता है या फिर खिलाने बाले का भाव ज़्यादा बड़ा हो तो मारा यदि पेट में जगे भी ना हो ना फिर भी हम थोड़ा बहुत पा लेते क्योंकि खिलाने वाले के अंदर भाव तो है तो अधूर यखly 같 Uhh हिव जैसे विजूरानी विद्ध वेदित हुआ करनिया आगे आज माहराज विदुरानी बस एक बस्तर हो इलप एच अदर कर श्किचनिया जलती जलती प्रभू की छवी को देखकर के विदुरानी तो मंत्र मुक्त हो गई और आज विदुरानी केले छील छील करके बाहर फेकती जा रही है और छिल के हमारे गोविंद को देती जा गई विदुरानी का भाव देखा तो प्रहू व छिलके भी पा गए विदुरजी गए थे बाजार जो स्वाद तुम्हारे इस माथन मिश्री में नहीं है वो स्वाद मुझे केले के छिनकों में मिल गया क्यों? क्योंकि मेरे प्रभु भाव के भूके है और जिसने भाव से उनको भजि लिया है उसका भव से बेडा पार है प्रभु कहने लगे मुझे धन प्रिय नहीं, मुझे श्री प्रिय नहीं है, मुझे एश्वर, बैवाव ये सब प्रिय नहीं है, मुझे दुस्रे भक्तों का भाव प्रिय है, यदि कोई भाव से एक पत्ता भी चड़ा दे, एक पुस्प भी चड़ा दे महराज, तो वो मुझे बहुत प्रिय है, सुदामा जी बोले तु जितनी भी भागवत रामाड पढ़े लेकिन हम जब नाए नाए तो नाए नाए कौई हम दरे द्रहपापी यां सुदामा जी क्या केते है कौई हम दरे द्रहपापी यां क्वाक्रिश्न हां श्रीनिकेतन हां ब्रह्म बंधुर्टिश्माहं बाहु भ्यांपरिरंभितहां सुदामा जी केने लगे क्वाहं दरित्रह पापिया मुझ दरित्र के पास क्या भाजो मैं तेरे लिए नाता मैं कुछ नहीं लाया सुदामा जी के जब यह बचन सुने तो कनेया ने सुचा यह ऐसे नहीं बताएंगे कहते हैं जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो पर टेड़ी करनी चाहिए उंगली सुदामा जी कहने लगे चलो ठीक है सुदामा जी बोले ठीक लाए तो सुलिया नहीं लाए करने बोले चलो ठीक है नहीं लाए तो नहीं लाए कोई बात नहीं लेकिन सुदामा जी एक बात बताईए आप जब से आए हो तब से या हाथ को बड़ी जोड से दबा राखो एका बात है कछ भीमारी है गई का सुदामा जी बोले नायना कनिया ऐसी वैसी बात नाय तेरी नगरी बड़ी दूर थी आते आते तनी या हाथ में दर्द है गव है कनिया बोले लो दर्द हाथ में हैं और हम पेर दबाये दे हैं तनी लाईयो तो या हाथ को हम दबाये दे आज सुदामा जी बोले तेक लाला हमरे या हाथ से हाथ मत लगईयो कन्रिया बोले अब तो जो भी हो जाए सुदामा जी आपके इस हाथ का दर्ग तो दूर करके ही रहेंगे मानो प्रभू कहने चाहते हैं कि सुदामा जी आपकी ये तरितिता तो हम दूर करके ही रहेंगे आज प्रभू ने सुदामा जी का हाथ पकड़ा और जोश पर जखिर दिया पोटली जमीन पर गिली आज कंडिया ने तुरंत उसको उठाया है पोटली को खोला तंदुल देखे भावी जी की इतनी मधूर इतनी स्वादिस्ट भेठे प्रहु अपने आपको नहीं रोक पाए एक मुठी को भराया और स्वेवन करके एक लोग सुदामा जी के नाव दूसरी मुठी को उठाया और दूसरी मुठी का पान किया तो दूसरी लोग का राजा भी सुदामा जी को बनाया और जैसे ही तीसरी मुठी को भर करके हमारे करणिया सेवन करने ही बाले थे रुकमणी जी बगल में थी हाथ मखड लिया और इस सारे से रुक्मणी जी कहने लगी माराज अब सब कुछ दे करके क्या स्वैम सुदामा बनोगे मन में बोलती हैं मुख से कहने लगी अरे माराज कच्चे चावल हैं आप तो प्रेम भाव में पा रहे हो कई बीमारी मारी है गई तो और महा प्रभु का लाया हुआ प्रशाद है घर में दो दो दाने सब को मिलने चाहिए प्रभु कहने लगे हाद इवी जाओ ले जाओ सब को ये दो दो दाने बाढ़ तो आज प्रहु कहने लगे यदि भेट भेजी है तो समाचार भी भेज़ा होगा याद आग्या सिसीला ने क्या कहा था एक माह दोए पाखे में दोए का दशी होए शो प्रभुदीन दयाल ने नित्य प्रति दीन ही मूद प्रहु ने जैसे ही भावी जी का समाचार सुना नेत्र बंद कर लिया अस्त्रों की धार निकलाई थी भूके नेत्रों से भावी जी ने अपना दुख इन लाइनों में इस भाव में इस मस्ठ रूप से बता दिया है कि प्रहु ने नेत्रवंद करके भावी शी को भी समाचार पहुचा दिया होनी थी सो है गई होनी थी सो है गई और अपना ऐसी हो अरे भावी तेरे भवन में निता आदशी हो एकादशी किशी दिन नहीं होगी आपके भवन में तो नित्य द्वादशी होगी आपके भवन में तो नित्य भंडार खोले जाएंगे महराज सुदामा जी ने सोचा कि लाला तो बहुत दुखी हो चुका है अब इसको फिर से हाश सी परिहाश की बातों पर लाते हैं सुदामा जी बोले ठीक है लाला मेरे घर की तो सारी बाते हो गई मेरे घर की तो तुने चूला चौके से लेकर के महराज बीबी बच्चों तक पूछनी और अपने घर की एक भी नहीं बताई कानिया कहनी लगे पूछो क्या पूछना है सुदामा जी बोले तो सबसे पहले एक बात बताओ भाई-भाई-भाई है गयो है की ना है कनिया बोले बताने से अच्छा है घर में बैठे हो तो मिल ही लो सुदामा जी बोले अरे बुलाओ मैं आशिवाद दूगा अब क्या था प्रभू ने कह दिया जिस जिसको महाप्रभू से आशिवाद चाहिए चले आओ बहुत बड़ी लंबी लाइन लग गए सबसे पहले रुकमणी जी आई महराजी नमो ना रायाड सुदामा जी इसारा करने लगे प्रभू की ओर अरे भया कौन है या देवितनी पर जैतू करा कनिया मोले ये है मेरी धर्म पत्नी ओहो अखंड सो भाग पती भबा पती प्रिया भबा पुत्रवान भबा आनंद भबा धेरो आशिवाद रुकवडी जी को दे दिये पीछे से जामबती जी चले आ रही थी माराजी नमो ना रहे सुदामा जी कहने लगे अभी या देवि कौन आई गई कनिया वोले ये भी बेई है अच्छा अच्छा तोदो विभाय कर राके हैं अरे लाला तेरे तो बड़े ठाट हैं अखंडसा वाग बती भवा पुत्रवान भवा आनंद भवा पति प्रिया भवा धेरो आश्री वाग जामबती जी को दे दिये पीछे से सत्भामा जी चली आ रहे थे महराजी मोना रहे द शुदामा जी कहने लगे वियादे भी कोन आएग गई कनिया कहने लगे यहां आकर के इस समय आपको जो ही पड़ाम करें सब बैई है सुदामा जी कहने लगे लालातु का तसपचास कर राकी है कनिया बोले अब बतावे मैं बड़ी सरम आबे वो आई रही हैं आप आशिवाद दही रहे हो तो आप अई गिंती कर लो के कितनी है सुदामा जी बोले सबुकूं बोला मैं सबुकूं आशिवाद दोंगो आव क्या था माराज बड़ी लंबी लाइन लगए नमो नाराएन आज माराज संख्या पांच हजार पर पहुंच गई अब तो सुदामा जी सबको सौट में निफ्टाते हैं आशिवाद भी सौट हो ग नौत हाथ दुखने लगे मू सुख गया आज सुधामा जी बोले अवह हुं कितनी बाकि है पनिया पोली हैं सोला अजार एकसो आट सुदामा जी ने जैसे सुना सुदामा जी मूछ दोके जमीर फर गिर पड़ी सुदामा जी को फोस में लाया गया आज सुधामा जी बोले लाला अब छमा कर दें अब आशिवाद नहीं दे पाएंगे वोले क्यों बोले छे हजार को आशिवाद देवे में हमरे हाथ दूखन लागे मुझ सूख गयो और माराज बाब की पूरियन को आशिवाद दियो तो पतो चली कि जो बाबा जी जो म आत्मा जी आशिवाद दे रहे तो वहीं सिधार है लाला अब मेरे वस की बात नहीं करने लगे आपने हमारी घर में अब लड़ाई करवाई जो काम नारज जी नहीं कर पाए वो आप करवाएंगे अब वोले कैसे वोले 6000 को आशिवाद दे दियो और बाकी इनको हैं दियों तो बुराओं ना मान जाएंगी मतभेद की भाब ना जाग्रत हो जाएगी घर में लड़ाई होगी नारज आज सुदामा जी कहने लगी लाला ऐसा कर यह सब तेरी अर्धांग नी और तू सब को अर्धांग तो ऐसा कर तू मुझे बढ़ाम कर ले मैं तुझे ना सीवात दुगा तो सब कर जायेगा ब्यारे वक्तों रहां पत्येद्वेट्पी जितना भी अच्छा काम धर्मपुन्य का काम करता है और पत्नी ना भी चाहे फिर भी पत्नी के खाते में उसका आधा अंश पहुंचता है आधा भाग पहुंचता है उनके अच्छे कर्मों का पुन्यों का और पत्नी जितना अच्छा कर्म करती है पुन्य करती है और पत्नी ने यदि चाहा कि मेरे पत्नी के खाते में पत्नी के मेरे पती को मिले तो नहीं जा सकता पतिदेव ना भी चाहें फिर भी पत्नी के खाते में महराज उसका कुछ अंस आधा अंस आता ही है कि सुदामा जी कहने लगे तू मुझे पढ़ाम कर और मैं तुझे आश्रीवाद हूँ आज कनहिया ने पढ़ाम किया कनहिया को आश्रीवाद दिया तो श्रभी को सुदामा जी का आश्रीवाद प्राप्थ हूआ है आज सुदामा जी बोले लाला हमने एक विभाय कियो और मैंने तुझे नहीं बुलाया तो तू ने सेकाइद कर लिए और तू ने तो 16,108 की एक मैं नहीं तो दूसरे में बुलाय ले तो दूसरे मैं नहीं तो तीसरे में बुलाय ले तो तीसरे मैं नहीं तो चोतरे में बुलाय ले तो अरे एक में तुम बुलाई ले तो कहने यह कहने लगी सुदामा जी यदि बिभाय की तारीख पहले से निश्चित हुई होती कोई तिथी, कोई तारीख यदी पहले से निश्यत हुई होती बिभाय की तो रिष्टेदारों में सबसे पहले आप ही पदारते लेकिन क्या बताएं सुधामा जी जब भए तब सीधे बिभाय में पता चरा की गए हैं असुर का संगार करने के लिए सुधामा जी करने लगे तेरे खेल तो निराले बच्पन से हैं कलाला कि राजस्थानी वासा में बहुत सुन्दर सा भाव है किस प्रकार से सुधामा जी और प्रभू का वारतल आप चलता है सुनिएं है बटा भिररा यारी सुधा मारे बाई गडे नहीं आए पैं नहीं का भडे दिटीनों में आया आए इन अ आपारे बाई करने तिनों में आया बालक फर जब आया करता रोज खेल के जाया करता रोज खेल के जाया करता कुई के टक्रार सुदा मारे बाई गड़े दिना में आया बता मेरा यार सुदा मारे बाई गड़े दिना में आया बाई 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 रामा जी कौन है? मिस्रा है थो सब बच्चों का हाले बता दे मिस्रानी की बात बता दे ले क्यों गया हार सुदा मारे बाई गड़े दिना में आया बता मेरा यार सुदा मारे बाई गड़े दिना में आया बता मेरा यार सुदा मारे बाई गड़े दिना में आया बता मेरा यार सुदा मारे बाई गड़े दिना में आया बता मेरा यार सुदा मारे कर दो कर दो कर दो किठी भी आगे अठीक बगत पे आज बैठ जा मेरी तखत पे किठी किरिया हर सुदा मारे भाई गड़े दिना में आया बिजिगिरी आहर सुदा मारे भाई गड़े दिनों में आया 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 बताओ मेरा यार सुदा मारे और भाई गड़े दिनों में आया अरे सुदामा जी कुछ अप्ठने बार में बता दीज़े बहुत दिनों बाद आये हो सब बच्चों का हल सुना दे सुदामा जी मिश्रा है तो मिसराडी की बात बता दे अरे रिक यूँ गया हा रिसुदा मारे भाई गड़े दिना में आया बताव मेरा यार शुदामा रहे बई घड़ ही दिना मैं आज बाराच शुकदेव जी कहते हैं हमारे शुदामा जी द्वारिका में एक दिन ही रहे और इसके बाद आज सुदामा जी अपने घर के लिए परस्थान करते हैं कहते हैं सुदामा जी जब आने लगे तो माराज सुदामा जी को कुछ भी नहीं दिया कनिया ने सुदामा जी सोचने लगे भलेई सुसीला ने कुछ भी कहा हो लेकिन सुसीला के मन में तो यही भाव ना थी कि मैं जब जाओँ मिलने के लिए कर नया से तो जादा कुछ नहीं तो कम से कम सुसीला के लिए एक साड़ी दो देगा ही देगा तो साय दे दे, साय इसको कुछ याद दिलाना पड़े सुदामा जी थोड़ा आगे बढ़े और सुदामा जी कहने लगे अच्छा मेत तो फिर मैं चलता हूँ कि सुदा कनया को कुछ याद आ जाए देना होती कनया बोले आप कैसे कहूं कि आप जाओ मन तो नहीं होता लेकिन क्या करें सुदामérience थोड़ा और आगे चले और चल करके कहनी लगिए ठीले अच्छा मि ित्र तो अब मैं जा रहा हूं कि काने यहां बले बिलिग कुर ऑघ्राम मैं जा रहा हूं भाबी संकेत किया कि सायद कुछ देदे कनिया बबाबी जी से अमरी राम राम जरूर कहियो के सुधामा जी कहने लेगे चलरे तारीके या कुछ समाचार है अरिमतलब कस और बाग तो मैं कहीं कहिता है बाबी से कहियो कि जब आप आओ तो बोवी साथ में पदारे सुदामा जी ने सोचा मारा जी ये ना देवे बारो और आज सुदामा जी चलेगे सुदामा जी गए और सुदामा जी ने क्या देखा कि जहां पर टूटी सी जोपड़े थी और जोपड़ी की जगा पर तो कंचन भवन बना हुए है कंचन भवन बने हुए हैं और आज जैसे ही सुदामा जी ने उनकंचन महलों को देखा सुदामा जी के मती खराब हो गई है राम हमरी सुसिला कित को गई हमरे बच्चे कित को गई हमरी वो जोपड़ी कित को चली गई आज एक महासरे जी जा रहे थे सुदामा जी ने कहा आरे भाई सम एक बात बताओ ये हमरी जोपड़ी थी यहां पे वो कहां गई मेरे बच्चे और मेरी पत्नी कहां है उस व्यक्ति ने कहा ज़्यादा तो नहीं पता बस इतना पता है कि कि सुदामा नाम के महराज का महर है यहां सुदामा इ enfant जी बोले ए राम राथी-्रात में मेरे नाम के राजाका महल भी बन गया अरे भाई, यह बहुत-बहुत बहाई हो बाराजा को लेकिन एक बात बताए दो हमरी जोपड़ी सुसीला और हमरे बच्चे कितनी चले गए मासर जी बोले ज्यादा तो नहीं पता बस इतना पता है कि जो महराज है वो कहीं बाहर गए हैं लेकिन उनकी पतनी जरूर है उनसे पूछते हैं इतने में सुसीला जी ने उची अटारी से सुदामा जी को देख लि जैसे ही सुदामा जी ने सुसीला जी को देखा तो सुदामा जी नहीं पहचाण पाये कि यह सुदामा जी कौने में आ करके फ़ड़े हो गए और जैसे ही सुदामा जी के सामने सुषिला जी पहुँच करके आर्टी का थाल भूआने लगी आज सुगामा जी सोचने लगे महराज या देवी हमरी आर्टी काई कूँ करे सुदामा जी ने कहा देवी जी हमरी आर्टी काई कूँ करो शूसीला जी गोले वा महराज ऐसे मित्र से मीलवे गए कि मुई ये भूल गए और आज येसे ही महराज सुसीला की आवाज सुधामा जी ने वह सुनी आज सुधामा जी खने लगी अरे सुसीले तुन तुम्हारे पास ये भवन ये कंचन भवन ये स्मण आर्तिका थाल ये सोला सिंगार कैसे कैसे आया तुम्हारे पास इस सब आज सुसीला जी कहने लगी जिस प्रकार से इन घने घने बादलों का कोई भरोसा नहीं कि ये कब बरस जाएं उसी प्रकार से आपके घनिश्याम की क किरपा का कोई वरोसा नहीं कि वोकव बरस जाए यह सब उनकी किरपा है यह सब उन्होंने किया है प्रहु प्रगठ होते हैं प्रहु ने कहा सुधामाजी से सुधामाजी अब आपके दरित्दा भरे दिल दूर यह सब मेरा आश्री बाद है इसको आप स्विकार कीजिए और प्रहु के पावन परम्प्रियम मित्र हुए हमारे सुधामाजी अपने जीवन में सुधामा जैसे मित्र बनाओं माराज जो लालच से नहीं जो वास्तविक प्रेम से आपसे जुड़े हुए नहीं तो यह दुनिया तो मतलब से भरी हुई है माराज मतलब की ये सारी दुनिया बिन मतलब बेवहार नहीं और रंग बदलती इस दुनिया में कोई किसी का यार नहीं मित्र बनाओ भले ही एक बनाओ लेकिन सुधामा जैसा बनाओ जिसने कभी भी कुछ नहीं मागा प्रहुसे आज महराज इसके बाद परिक्षी जी सुकदेव जी से कहते हैं एक बात बताईए हमने सुना है हमारे जो दादा जी थे अरजुन जी उनका विभाय बड़े विचित्र ढंक से हुआ था ये बताईए अर्जुन जी कि हमारे जो दादा जी थे उनका विभाय केश्र हुआ सुबद्रा जी के साथ सुगदेव जी कहते हैं सुनो एक बार की बात है सुबद्रा जी जब बड़ी हुई तो बलराम जी ने सोचा कि बहन का विभाय करना चाहिए तो दाओ जी ने किसी को नहीं सोचा दाओ जी ने सोचा चलो दुरियोधन के साथ अपनी बहन का विभाय कर देता हूँ लेकिन सुवद्रा जी अर्जुन जी से प्रेम करती थी सुवद्रा जी ने कनिया को सारा विटांत बताया भ्रिया मैं अर्जुन जी से प्रेम करती हूं मैं दुर्योधन से विभाय नहीं कर सकती प्रहु ने कहा बहन तुम चिंता मत करो सब हम प्रोग्राम सेट कटके हैं और और आज अर्जुन ने नकली डाड़ी लगाई और बाबा का नकली भेस बनाया और आगे द्वारिका में अब आप लोगों ने आगे कथा में श्रुवन किया कि जब प्रभू हस्तनापूर से द्वारिका गए तो प्रभू के साथ अर्जुन जी भी गए थे तो अर्जुन जी काफी समय तक द्वारिका में रहे तो अर्जुन जी को सब पता है कि किसका घर कहा है किसके घर में क्या जलता है किसके कितने बच्चे है कौन क्या करता है सब पता है अर्जुन जी को पहले से तो तुमारे इतने बच्चे हैं, तुम ये करते हो, और जैसे ही लोग वाग ये सुनें कि महराज जी ने बिल्कुर सत्य सत्य बता दिया, महराज कतार लग गए भक्तों की तो, अरे एक महात्मन जी आये हैं बिल्कुर, जो जो हमारे जीवन में घटित हो रहा है, बिल्कुर वही वही बताते हैं अब क्या था माराज दाउजी के कानूं तक यह आज पहुंच पहुंच जा जा जब इतने स्रेश्ट शंत आये हैं तो हमें भी जाना चाहिए और दाउजी भी आ गये माराज मिलने के लिए और जैसे दाउजी ने आकर के अरजुन जी को पड़ाउं किया आज अरजुन जी की जख्के खुल गई अरजुन जी सोचने लगे मैं इनको के आशिवाद दूँ लेकिन सोचने लगे अभी तो मात्मा बने हैं तो महराज पूरा किरदान नवाना पड़ेगा हाँ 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 बालक आओ बैठो हम जानते हैं तुम बल्राम हो अपनी पहन क्या विभाय करना चाहते हूं बहुत चि दुर्योद आज जब यह सबत सुने तो आज दाउजी कहने लगे हाँ महराज बहुत अच्छा वर बताया है अर्जुन जी की बारे में तो हम भूली गए अरे बहुत बहुत धन्यवाद आपने मन की सारी चिंता कोई इनस्ट कर दिया खतम कर दिया चलिए भवन चलिए प् न्न पहुंचे और डिफा जैसे ही कहीं आशुन जी को देखा फ़्र мен भ्राज जिना मोन हैby है कि अधर सुनुन और के महराज क्या करें और है करवा इसारे सब्सेयों महराज जी सब कुसल मंगल यानि कि कुछ बात बनी की नहीं आज अजुन जी बुले हाँ सब मंगल है सब मंगल है सब अच्छा चल रहा है आज महराज बात विल्कुछ सही चल रही थी के अचीज हाँ अचीः आज कनयिया ने इपने बहन सुबद्रा से कहा बहन पहुंचे हुए संत है यह तो अब इनने हाथो से वोजयறों बनाज अब आज द जी से का द हऊचीः बाहर चल llev और आज द लिएकन ठॉ Vice बाहर चले गे और और आज सुवद्रा जी ने बहुत सुन्द तरीके से स्वादिष्ट भोजन बनाया और भोजन लेकर अरजुन जी के पास पहुंच पूर्शू जी भूजन करते जाएं और सुवद्रा जी टुको टुको राजुन जी को देखें हो ना हो यह चेहरा हमने कहीं न कहीं तो देखा है यह साधू यह महात्मन देखे देखे से लगते हैं ऐसा लगते हैं जैसे इनसे पहले भी हम मिल चुके हैं इनको पहले भी अमने कहीं देखा है सोचने लगी साइद ही अर्जुन है सुवद्रा जी ने सोचा अरे मुझे तो अर्जुन की तरह लग रहे हैं मैं उनसे प्रेम करती हूँ साइद इसलिए हर जगे अर्जुन दिखाई दे रहे हैं सुवद्रा जी ने सुचा अभी जानते हैं ये कौन है सुवद्रा जी दूसरे कक्ष में गई और वहाँ पर चिलाने लगी वहाँ से आवाद देने लगी और अर्जुन सब ठीक चल रहा है सुवद्रा जी समझ गही है अर्जुन जी के पास ने और महराज जी बात बनी की नहीं आज अर्जुन जी ने का यह सब किया धराया आपके भाईया का है सब उनकी तर्कीव थी और आज अर्जुन जी सुवद्रा जी को लेकरके भागने लगी भागते हुए एक द्वारिका के व्कति ने देख लिया आज वह राज दोड़ा दाउब जी के पास आया आज वह व्कति कहने लगा महराज जो आपके घर आवाजी बनके आए थे वो आपकी बहनको लेकर के भाग रहे हैं, दाउंजी जोले राम राम पाकंडी भावा था, मिरी बहनको लेकर के भाग नहीं लगा आज दाउजी ने पूरी सेना पीछे लगा जब सेना जादा हो गई तो आज सुवद्रा जी अर्जुन जी से कहने लगी आप आराम से युद्ध करो हम रख चलाते हैं आज दाउजी अर्जुन जी को मारने के लिए गए मैं देखूं तू एक कौन है जिसने इतनी हिम्मत की मेरी बेहन का हरल करने की जिसने हिम्मत की और जैसे दाउजी अपना हल्ग मुसल समार करके चलने लगे तो कनिया ने दाउजी को रोख दिया करनी यह बोले दाउजी थोड़ा रुको थो एक बात सोचने लाइक है वो लिए क्या वुले इस संसार में कोई ऐसा नहीं जो हमारी प्राग्द्रम के बारे में ना जानता हो तुम्हें सोच रहा हूँ कि यह कौन हो सकता है होगा तो कोई बीर ही जो हमारी बहन का हरन करने का सोच सकता है दाउजी बोले तू सोच मैं चला अपने महन को बचाने के लिए अब जो दाउजी जाने लगे नहीं माने तो कनिया बोले मैं भी चलता हूँ और आज दाओ जी के साथ कनिया भी आए यहाँ पर क्या देखा दाओ जी ने कनिया ने कि सुबत्रा जी रस चला रही है और अर्जुन जी युद्ध कर रहे हैं आज जैसे ही हमारे दाव जी ने अपना हल समाल करके चलाना प्रारम किया तो आज कनिया ने दाव जी को रोक दिया कनिया बोले भाईया रोको बोले क्या बात है बोले सुनने में तो ये आया था कि बाबा जी बहन जी को भगा के ले जा रहे हैं लेकिन देखने को तो कुछ और ही मिल रहा है, बोले क्या बोले देखो विमान कौन चला रहा है, रत को कौन चला रहा है, हमारी बेहन जी चला रही है, तो यहां तो बेहन जी ही बाबा जी को लेके भाग रही है, आज दाओ जी बोले बात तो तुने सत्त कही कर नहीं है, यह स hasnắnई रोख दिया क्या बी दाऊजी तुष। एक्षक्राट्स चर्कान पैचानंघ सा अच्छा कोन यह कन बुले वो न हूँ यारजुन है अरजुन से लग रहे हैं आज दाऊछ बुली यती ये अरजुन है तो इसमें कोई सक नए कुए संदे ने कि सब किया धराया तेरा है कने बोले हां आज कनेया ने पीजन संकेत किया बात पूरी बन गई चले आओ और आज जैसे ही अर्जन जी मा के साथ सुवद्रा जी के साथ पापस लोटे तो आज दाउजी परियास कने लेगे महराजी ना मुहना रहा है अर्जन जी कहने लेगे दाउजी मैंने कुछ नहीं किया यह सब किया धराया आपके इनका है और आज सुवद्रा जी और अर्जन जी का विभाय संपन्द किया गया तो हे राजन इस प्रकार से आपके दादा अर्जन का विभाय हुगा था और हाँ अब मैं आपको प्रभू की वन्शावली के वारे में बताता हूँ प्रभू के 16,108 विभाय हुए और प्रतेग पत्मी से 9 बालक और एक बालका ने जन्म लिया प्रभू के परिवार के लोगों की शंख्या 16,108 पत्मियों से जो संतामों ने जन्म लिया तो पूड परिवार की शंख्या 56 करोड पर पहुँआ चली मारा और आज जैसे ही इतना बड़ा परिवार प्रभू का हुआ प्रभू सोचने लगे इस संसार में तो हमारा ही हमारा परिवार फैल गया अब बाकी दुनिया के लोग फिर कहां रहेंगे ऐसा करो अब इसको सांत करना पड़ेगा प्रभू अपने नाती पोतों के साथ एक दिन एक बागीशे में गए उसी बागीशे में बड़े बड़े रिसीजन समाधी लगा करके बैठे हुए थे तपश्या कर रहे थे तो प्रभू के छोटे-छोटे नाती पोते वो सोचने लगे चलो इन बाबाओं की परिक्षा लेते हैं कि इन्हें कुछ आता जाता भी है कि बस ऐसे बैठे-बैठे माल पुगा सटकाते रहते हैं महात्माओं की परिक्षा लेने के लिए प्रभू के वो नाति पोते आ गए जामबते के खुतर साम्ड को साड़ी पहना दी और उसके पेट पर कपड़ा लगा दिया उसके पेट का आकार बढ़ा दिया और वो सारे बच्चे पहुँच गए सादू संतों के पास पहुच करके कहने लगे बाबाजी एक बात बताओ हमरी भाबिकन落 लाला हो या लाली चोरा होएगो के छोरी और जैसे ही यह सब ने सुना तो आज कोई सादू अपने नित्रों को बंद करे कोई कान बंद करत इक क्या बातिं कर रहे उसी सभा में दुर्वासा रिशी बैठे हुए थे काफी समय हो गया रिशीवर को देखते देखते क्रोध में भर गये दुर्वासा रिशी अंजली में जिल लिया और श्राप देते सुनो बालुको मैं बताता हूं कि तुमारी भावी को छोदा होगा और चोती कि जैसे हिजांबती की पुत्र सामब्र की साड़ी उतारी गई उस कपड़े को नकाला गया बाहर तो कहते हैं वो कपड़ा लोहे के पिंड के रूप में परिवर्तित हो गया गृषेन माराज ने सैनकों से कहा जाओ इसको पीस करके नदी में बहा दो सैनक आये उस लोहे के पिंड को पीस करके बहाने लगे उसको पीसते समय कुछ कणबाहर निकल गए जो की एर का नाम की घास बने हैं उस घास को गायों ने खाया और जब उनी गायों का दूद यद वंस्यों ने पिया तो उनकी मत्धी खराब हो गई और सब एक उस्थरे को आपश्ण मारने की लिए उस लोहे के पिंड को पीस्ते पीस्ते एक छोटा सा टुकडा बचया सेनको ने सोचा विए छोटा सा टुकडा अब क्या बिगाड़ेगा और सेनको ने ऐसे ही उसको नदी में फेक दिया उस लोहे के टुकडे को एक मचली ने निकन लिया उस मचली को एक सिकारी ने पकड़ लिया सिकारी ने जैसे उस मचली को फाड़ा तो उस मचली के अंदर से एक लोहे का टुकड़ा हुआ सिकारी ने उसको पतला करके अपने तीर के आगे लगा लिया कि शिकार करने में काम आएगा वो शिकारी शिकार करने के लिए जंगल गया और उसी जंगल में उसी बन में मेरे प्रभू एक व्रक्ष पर पेर फैला करके अपने लेटे हुए थी दूर से वो सिकारी ने प्रभू के चर्णों को देखा उसको लगा कि यह जैसे कोई हिरन है और आज है प्रभू के चर्णों को हिरन समझके उस सिकारी ने वही तीर जिसमें वो लोहे का टुकड़ा लगा था वही तीर महराज चला दिया आज वो तीर आया है प्रहु के चर्णों में लगा चोर की आवाज हुई आज सिकारी तोड़ा तोड़ा आया छमा यासना करने लगा हे प्रहु हमें छमा कीजिये हमने ये जान बुचके नहीं किया प्रहु कहने लगे मुझे पता है क्योंकि इस संसार में मेरी इजाज़त के वगेर तो एक पता भी नहीं हिलता यह सब मैंने करवाया है और आज प्रहु इस धराधाम से गौलोग धाम जाने लगे प्रहु ने दो शरूप बनाए एक सरूप में प्रहु गौलोग धाम पधारी और एक स्वरूप श्रीमत भागवत कथा में आके शमाहित हो गया जो नेमी शारेन की पावन नगरी में सूद्जी महराज जो शौनक प्रिशिव को अथा सुना रहे है कि प्रहु के जाने के बाद धर्म किसकी सरर में कही है आज असिमू जी कहते है भगवान के जानने के बाद धर्म श्रीमत भागवत कथा में आखुष्रम आये था और यह पूरे तुम्हारे उब श्य-के 6 प्र दूंके उतर है सप्तम दिवस हैं राजा पढ़ीक्षे जी को आज से लेके सप्तम दिवस श्मित्यूं का श्राफ मिला था शुकदेव जी तो कथा सुना दिये सम्पूर इसके बाद सुकदेव जी कहने लगे है राजन आपने इन साथ दिनों में हमसे बहुत से प्रिश्ण किये हैं और हमने आपको पुर्टेक प्रिश्ण का उत्तर भी दिया है लेकिन आज हम आपसे एक प्रिश्ण करना चाहते हैं परिक्षजी कहने लगे पूछे माराज क्या प्यूशना चाहते हैं आज शुकदेव जी कहने लगे तो बस एक यही बात बताईए राजन क्या अब आप मरोगे परिक्ष जी ने क्या उत्र दिया परिक्ष जी कहने लगे माराज मैं क्यों मरूँगा मैं जब जन्म ही नहीं लेता हूँ तो मैं मरूँगा कैसे मैं नहीं मरूँगा क्यों क्यों कि मैं कोई साधारन वक्ती नहीं अपीतु मैं एक आत्मा हूँ और आत्मा ना कभी मरती है और ना कभी जीती है मैं नहीं मरूंगा बस मैं इस देह को छोड़ करके किसी दूसरे देह में जाके समाहित हो जाँगा और आज जैसे ही सुकदेव जी ने ये उत्तर सुना सुकदेव जी गरगध हुगे सुकदेव जी कहने लगे हे राजन मेरा कथा सुनाना सार्थक हो गया और आपका कथा सुनना सार्थक हो गया कथा को सुनने के बाद जब हमारे जीवन में कोई नई दिशा आती है कुछ नया परिवर्थर होता है तो समझ लो कि हमारा कथा सुनना सार्थक हुगा और प्रभु की कथा सुनने के बाद भी यदे जीवन में कुछ परिवर्तर ना आये तो माराज कथा सुनना भी वर्थ है और कथा सुनाना भी वर्थ है सुग देव जी कथा सुना करके गई है राजा पदिक्चिजी भी अपने राजी को आए आज उनकी सुरक्षा और बढ़ा दी गई आज सक्तम दिवर्श है आज तक्षक नांग आएगा पहरेदारों की शंख्या बढ़ा दी लेकिन कहते हैं न माराज जाने वाले को कोई नहीं रोग सकता आया है सोच जाएगा राजा रंग फकीर आज भाराज तक्षक नांग आया छोटा स्वरू बनाया एक पुस्प में वो बैठाया चिप गया जैसे ही राजा परिक्षर जी ने उस पुस्प को उठाया आज तक्षक नांग ने अपना बड़ा आकार किया राजा परिक्षे जी को डसा है राजा परिक्षे जी की मुक्ति हुई है वो प्रहू के शर्णों में समाहित हुए है बोलिय भक्त वश्रल भगवान की श्रीमद भागवत महापुरार्दी की श्री शुकदेव जी महराजी की श्री परिक्षे जी महराजी की परिक्षे जी की मुक्ती हुई भागवजी में लिखाये कि कथा सुनने के बाद ही हमारे परिक्षे जी प्रहू के चर्णों में पहुँच गये थे मन तो उनका कथा सुनने के बाद तुरंती पहुच गया था प्रहू के चर्णों में बस ये तन रह गया था जिसको छोड़ना बाकी रह गया था तन को छोड़ा प्रहू के चर्णों में उनको सद्गती प्राप्त हुई प्रभू के चड़नों में प्रिति उनकी बढ़ी है आईए भागरो जी का जो अंति मिस्लोक आईए उसका हम आप सभी उचारन करें पहले हम बोलेंगे फिर आप सभी बोलिएगा कहते हैं जो इस मंत्र का उचारन करता है उसके समस्त्र पाप कट जाते हैं समस्त्र बाधाएं दूर हो जाती है और प्रभू के चड़नों में उसकी प्रिती बढ़ती है इसलिए सभी बोलेगा हाग जोड़ ले नाम शंकीत नम यश्या शर्व पाप पडाशनम नाम शंकीत नम यश्या शर्व पाप पडाशनम पडामों दूख्य समनस्त्र पडामों दुख्य समनस्त्र तम नामामी हरिम्परम भूले श्रीकिष्णिकन ही अलाले की जए हो भागबजी का यहीं विराम होता है इन साथ दिनों में आप सबसे एक डोर सी बंद गे थी महराज तीन बज़ते थे की लगदा था बस चलो मंच पे जाते जाते आप सभी को सबरते कुछ लाइन हमारी तरब से रही जिन्दगी तो मिलेंगे तुमारा जैसे जैसे समय बढ़ रहा है बैसे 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 बिदाई के घड़ी आ रहे हैं मन तु रही हो रही जाने का आप सब परिबार के तरह हो गए रही जिन्दगी तो मिलेंगे तुमारा और मिलन साथ दिन का हमारा तुमारा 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 रही जिन्दगी तो मिलेंगे तुमारा रही जिन्दगी तो मिलेंगे तुमारा जही जिन्दगी तो मिले के दुमारा मिलने आज तक था हमारा तुमारा मिलने आज तक था हमारा तुमारा कर दो कर दो राम नाम की माला चपना प्रभु चरिड़ों में मन को लगाना प्रभु चरिड़ों में मन को लगाना प्रभु चरिड़ों में मन को लगाना उसी का मिलेगा हम सब को सहारा उसी का मिलेगा हम सब को सहारा रही जिन्दगी तो मिलेगे दुवारा रही जिन्दगी तो मिलेगे दुवारा करशाइ टुझा ये जिन्दगी तो मिलेगे टुझा कर दो बरताका दिन्दगी चरिए कर दो कर दो कर दो कर दो हुब बैदर लिखी थी मुलाकात इतनी हसी और खुसी गुजरी बात युदो विवक्ते दोर्ते बुई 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 बुलाबात रम्री हसी और कुसी गुजरी मुलाकात रम्री वो हसी बुल कुसी बुलाकात रम्री चंकेगा एक दिन सबकी किसमत का तारा लएक दिन सबकी किसमत का तारा रही जिल्दगी तो मिलेगे दुवारा कर दो कर दो इन साथ दिनों में मन में बहुत कुछ बिचार आए बहुत अल्मान स्वजाए है हिदय में कुजी के फूल खिले अर्मानों के दीपुजने अर्मानों के दीपुजने अर्मानों के दीपुजने अर्मानों के दीपुजने जा रहे हैं लेकिन मन में यही बाव है नाम राजा सरकार के शर्णों में यही प्रात्ता है कि प्रभू फिर भी मिलेगा हमे सान जारा फिर भी मिलेगा हमे सान जारा मिलने आज तके था हमारा तुमारा मिलनिया जित्त पेथा, हमारा दुवारा मिलनिया जित्त पेथा, हमारा दुवारा जीवन यह पूला माटी का खिलो ना, किसी को ख़वर है कब क्या हो ना किसी को ख़वर है कब क्या हो ना पानी का बबूला है जीवन हमारा पानी का बबूला है जीवन हमारा पानी का बबूला है जीवन हमारा रही जिल्दगी को मिलेगे तुहारा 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 रही जिल्दगी रही इस सरीर में प्राण रहे जीवत रही राम राजे सरकार की क्रिपा रही तुहारा रही जिल्दगी तुह मिलेगे तुहारा रही जिल्दगी तुहारा तुहारा मिलने आज तक ताब हमारा तुमारा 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 चलिए जितना समय है उतना हसगा करके निकान लेते हैं क्या भरोसा है इस जिन्दगी का, साथ देती नहीं है किसी का इसलिए जितना समय उतना आनंद में जूमेंगे आनंद से खूब नित्त करेंगे, ठाकूजी का नाम लेंगे और खुसी खुसी हमें विदा करेंगे भागवत महाँ पराण की जय जरा जोर से बोला करेंगे क्योंकि भगवान की जय बोलने से स्वयम्ती भी जय होती है इसलिए अपने लिए तो करना ही है अपने आपको बोले लाम राजा सरकार की समझ में आई कि खुद के लिए बोदाई है कितनी जोर से बोदाई अभी भी कम जोरी है बोले भागवत महा पुरान की बंधो कथा के रस्प्रभाह में हम पुना हम शंक्षिप्त बाधा बन करके उपस्तित हो रहे हैं एक कारकरम निश्चित है हमारे पत्रवार बंधु जो हमें छिपे से छिपे रहस्यों को अभगत कराते रहते हैं हमारे ज्ञान में सारी बस्तियों बातें द्रवहार संग्यान में लाने का कार करते हैं समाज को जोड़े रहने का काम करते हैं हम इस मंच से, ग्यान सिंग जी महाराजी के सान्मिद्ध हमें, हम यहाँ आभाहित हैं, वो मंच के समीप ने, आजाएं, यह महारा बिशेष आगरहे है और महराची के द्वारा उनका सम्मान पुज्या देवी जी के साथ जत्या का वह सम्मान पत् yeah जाएगा सभी महराची के द्वारा ही और देवीजी का सम्मान किया जाएगा कृरपयार, रावच जी मौनु खरे अगर यहां सुन्दाय हो नेरी आवाज को यहां जाए अनुराक शरमा जी और पुषपेन सिंग गौर जी जो भी पत्रकार हैं कुछ संग्यार में नाम नहीं भी याद हो सकते हैं तो आपको अबना मंचमान करके सूचना के अंसार यहां उपस्थिती और हम सब का गौरब बनाना हैं पदा रहे हैं आप सब का अगरह हैं भाई हेवंद जी मुष्वामी हाँ मैं पुना आगरह करता हूं रावजी से की मंचबर आएं मारा जीदर आएं और माराजी के द्वारा आपक लावपत्न हों अध्यक कि पतिन जी बाई बंडी अध्यक भाई लगन सिंग जी पदारें श्री पहलवान सिंग जी मंचबर पदारें अम प्रिकाश जी रावद हम आपके सम्मान सम्मानत करते हुए और ऐसा अनभाव करते हैं कि मानो हमारा ही सम्मान हो रहा हूं अमानी ये प्रिसाद निस्टान का उड़ाद हैं भाई अनुराक श्रमा जी का स्वाद नहीं है अभी तो होली होने है है अभी आपने डेवी जी के आश्व देखे हैं अमंग नहीं देखी है, तो देखते हो रहे हैं आप साथ दिन से, कभी रुलाती हैं, कभी हसाती है, तो अब हसने की बारी आई है, तो चल दिये, हाँ, हेमंत जी, गुष्ट्वामी, भाई लागंत जी, आपको सम्मान करेंगे, कितनी भाव भरी है, हाँ, बाई जिर्मनों स्वामी, ये आपका पत्रक, शिकार करें, हाँ, बह्या करना में, शुभाम जी, हाँ, शुभाम जी, आपका शुभाम जी, आपका, पहलवान सिंग जादव आपके माध्यम के साथ आपका सम्मान करेंगे और भाई जो भी यहां अभी पुष्पेन सिंग जी गौर थे जो भी पत्रकार बंदुओं को सूचना दी गई थी समय के अंशार और पधारें अन्था सभी तोगों का नाम तो मेरे पास आचुका था और यहां ते जारी भी है इस और चा मैं पत्रकारों मैं श्री ओम प्रकाज जी रावत जैनिक जागरान श्री ओम प्रकाज दिवेजी जी अमरुजाला इपुष्पेन सिंग और पत्रकार न्यूज श्री श्री लामेश्वर दुवेजी एन गवासकर श्री लाजपाज सिंग परिहार नई दुनिया इलाज कुमार सिंग तोमर आज एस्प्रेश श्री बायंक दुवे आज तक श्रीदेश जवारी टी आई टीव सी बीची आई बीची मॉनुखरे अनादी नियूज शुभं निवारी नियूज हरीश दुवे दवंग दुनिया इन सब के नाम संकलत हैं के नाम से सम्मान पत्र बनाय जा चुके हैं अब आप लोग का की प्रतिक्षा के साथ इस कायरेक्रम को यहीं विलाम देत दिया जा रहा है आगे के कायरेक्रम में हमारे यजमान मंडल को सम्मान आशीरवाद सम्मान प्रदान करेंगी देवी जी बाई बर्लाम सिंग जी आदो का नाम इखते जाएं प्रदान यजमान प्रदान पारिक्षत और हमारे अध्यक्षा नकरपरसद अध्यक्षा सिर्वति आजक्मारी जी तोनों सुपतनीक इस यजम आप देवी जी सम्मान सुरूप रभासी रवाद करेंगे श्री लाम सिंग जी राजकुमारी जनी नेवाद के लगद आजी अविस्ति के वाद इस श्रीवारचन कारकुरम यग के यजमान मुक्य जमान भाई धर्में सिंग जी आदाओ धर्म धर्में धर्में तेंट हाउस सबक्तिनीक इस सम्मान को स्विकार करेंगे देवी जी द्वारा भाई पुष्पा देवी जी राजकुमार कहा है श्री रामकुमार जी दिवेधी जी श्री मत भागवद पाठ के जान परिक्षद है आप थिवी जी द्वारा असम्मान पते देदें श्री राकन सिंगी यादाओ श्री बाई सिवारत्त दुद्रिया कि यजवान है श्री राजकुमान के आप भाई जी श्री राजकुमान के श्री यादाओ पत्र को पुजा देवी जी से आशीरवा सुरूप गिलान करेंगे अब हम सभी लोग मिलकर के सभी अजमान मिलकर के पुजा देवी जी का सम्मान करेंगे शॉल सरीज पत्र और सम्मान पत्र के सहर हमारे राम जी बादबेजी ने रिष्चती बहुत ब्यवस्थायम मैं से योग दिया है श्री राम जी बादबेजी पहले पुजा देवी जी का सम्मान करेंगे तेग ओग पुजा देवी जी का सम्मान करें फिर हम सब लोग की बारी आएगी आप लोगों के बीच में सुखद ब्यवधान है इसलिए आप लोग हम सब पर बड़ी कृपा बनाए रखें अभी बहुत मस्ती होनी है देखिये रेंप देख रहे हैं यस पर देवी जी का सामी प्रिदर्शन होगा आपको पुश्मों की होली का आनन्द भी आप लेंगे इसलिए हाँ हाँ इसलिए जार्जिय को बाद माराइ वाद माराइ इसलिए इसलिए सम्मान पत्र भी जो सम्मान पत्र भी जो हाँ भाई ताम जी बात्र पेजि मिसेश श्रम करके विवस्थाओं में सहयोग नोन दिया है आप सम्मान के पात्र है हम सभी स्री लाम जी बात्र पेजि का सम्मान करते हैं पत्रक और सिर्फल अश्रॉल प्रदान करके हाँ भाई बाई मनुच कुमार जी बात्र पेजिए हमारे बीच इसी संस्थाग से निकले हुई प्रितिभा हमारे गौरव के स्वरूप हमारे बीच मनुच चतुरवेदी जी जी नोने पिछली वर्स पिछले सत्र में आपको कथा सुनाई थी उबस्तित हैं और यह भी अश्टोप्तर करने जा रहे हैं सुतंबर में 18 सुतंबर से इसका समय निश्चित हो चुका है कार्ड प्रदान करेंगे मधु माधुली जी को आमंतनल कार्ड लेकर के आये हैं इसके पूर्व हम लोगने का सम्मान स्रीशाल करके देने करेंगे बच्चों का भी सम्मान किया जाता है क्योंकि यह पृतिभा सम्मान है हाँ पहलवान सिंग जी क्या दोग जी हमारे अनोच जी का सम्मान करेंगे और तालियों से सम्मान स्वागत बिना तालियों के सुना से लगता है मनलब उपस्तिती दर्ज कराते रहें तालियों का मतलब है हम सजग है सचेत हैं कोई भी हम महराजी का जैन्दाजी महराज का रमायनी जी का सम्मान करते हुए हम स्वयम मंच को सम्मान अनुभाव करते हैं मतल डान करते हुए हमारे अठारी मिर य सम्मान अच न जैन्टाज आए जैन्दाजी रमायनी जैन्दाजी रमायनी 26 सुतमबर्द के में आयुजयत श्रीमत अस्टोत्तर का श्रीमत भागवत का अस्टोत्तर भारायन वंपित्ली मुख्षियक्र के आमंतित की एल कर रहे हैं और आप सभी अभी से आमंतित हैं सब्लोक महुचें और हाइवे होटर हाइवे होटर हाइवे सब्लोग हाथ उठाके वो लेंगे वोलो बागबत भगवान की बंदो बहुत आनंद का विसे हैं आप लोग आनंद में सराबोर हो रहे हैं रामराजा सरकार की नगरी में पूझनिये बंदनिये पराथा इस्मरणिये गुरू जी रामकेश मिस्र प्रदाना चाहरी रामराजा संस्केट गुर्कूर बिद्याले आपकी छतर छाया में हम और आप सब प्रतिवर से हाँ पर आनंद लेते हैं असंक सिफलिंग निर्माड भागबत जी की कथा पूझया देवी जी यह आप पर उपस्तित हैं आपकी बाणी से बड़ा आनंद आया है एक बार देवी जी के लिए और जोड़दा ताली वजा क पर उनका संबान करें जासी में बिशाल आयोजन एक बार पुना 18-26 सितंबर होटल हाइवे में जो अध्यात्मी चैनल पर लाइव टेली कास देश बिदेश में 108 भागबत 108 पारिक्षत 108 विद्वान ऐसा कारिकर मठारा से 26 सितंबर जिसमें आप सभी लोग साधा रामंत्र हैं और जासी का जो यह आयोजन होने भाला है ओ आयोजन एक छहटा के नीचे होना है झात्र के नीचे चाटा के नीचे रामकेश कुरुजी जी के लामें से चार्क्रिव होना है ये विशालकार के महुने के लिए जा रहा है ये आमंतरन राम राजा सरकार की ओर से आप लोगों को दिया जा रहा है ये नमंतरन गुरुजी के द्वारा आप लोगों को दिया जा रहा है ये नमंतरन यहाँ पर इंजिनियर राम कुमार दुवेदी जी यहाँ पर उपस्तेत की कामना अपने लिए और आप सब के लिए जैजे श्री और पुज्या देवी जी का भी वहाँ पर दर्शन होगा आगमन होगा आज उनको आमंतर्द कर दिया गया है इसी बाड़ी के साथ आपको प्रणाव हाँ हमारे बीच पहरवान सिंग्यादव जी बड़े ही सौ में सुभाव की धनी है और बहुत अच्छे संबन्धी है सामाजी की विशिष्टाओं से युकते हैं उनका बद्राम सिंग्यी सम्मान करते हैं स्री पहरवान सिंग्यी यादव आईए और अब बस होली के लिए फूल भी कयार हैं आप लोग भी उतावले हैं आप लोग भी उतावले हैं इसलिए केवल पांच मिनट और लेंगे क्योंकि पहरवान सिंग्यी विद्वानों का सम्मान करना चाहते हैं इसलिए आप गरहन करें और आप लोग थोड़ी प्रदीक्षा और छोटी सी प्रदीक्षा कर लें हाँ हमारे हाँ मैं चाहूंगा कि मन की संचालन महोदैका भी सम्मान हम आप करें हाँ मुझे बड़ा गौरव है कि यह मन संचालन इसी विद्विद्वासी के रूप में बस्तित रहे हैं और निश्चित ही यह कि चौरासी पचासी के सत्र में नोने यह श्चा गिनान की है और आज सेक्णों यग्यों के आयो जग्याद शही जग्याद बन चुके हैं दीवी जी का संबहता 125 वा यह भागबत पुरुचन यहां संपन हो रहा है और इसकी द्यान है इनके चाचा जी जर्व किसो जी पाठक आपका आशिवाद हमारे उपर रहा हमने थोड़ा सा प्रयास किया मा भागब्रेजन की किरपा रही आशिवाद तो आपी का रहा है प्रयोग मैं जांग कि दाश जी महराज के द्वारा यहीं बड़े है उनके भानी, साples प्रकान सब्सक्राण में है है रामायनी जी हमारे बीच बैस्तताओं के रहते हुए भी उपस्तित हुए है मैं क्या आभार करहां प्रकट करता हूं किसा किसा क्या प्रकट करता हूं आपके उपस्तिति के प्रति आप किरम भंग ना हो सके इसलिए भूलिय राम राजा सरकार की भूलिय स्रीवत भागवत महा पुराण की अब आयो जन को आयो जन को गती प्रदान की जाए और अब आपके बीच पुज्या देभी जी का स्री सूक्त रिग्वेदोक्त स्री सूक्त हाठ के द्वारा पुष्पों से अभी शेख पुष्पाव शेख शंपन किया जाएगा तदनंतर होली के आनंद में लंग में आप रंग जाएंगे हाँ बड़े धैरपूर वक्त आपने जेभी जी को एक मामले में उदास किया है एक मामले में निरास किया है आपने सिकायत रही है या निर्ति के लिए नहीं हो ठीक होई यह जरूर एह गई तो आपका सर मत छोड़ना अब जो होली जीद काहें जाएंगे वनमें खूब जम के निर्ति करना हाँ लेलीजे एक एक पुस्पर थोड़ा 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 ही लांति जाना हाँ बंड़ जी थोड़ा ही इने स्थाम जे पाड़क जी एक माय कोर यहां थे में विज्वानों को पाड़ करना के लिए के में आपकाज़ जाएंगा यहां कले हो साम्नाध सामने आओ यहां कले हो कंव् switched एवियों जारा देविजी का मंthraविशेक पॉस्पाविशेक एवियों द्वारा देवीजी का पुस्पाविशेक पुष्पाविशेक संपन किया जाए का और को यन्ता प्रयासना करें. िग्ष्पाविशेक जाए . त्रिप्ताम् तर्पयंदी पदमेश्चिताम् पद्बबदनाम् तामियो पवैस्रियाम् चंद्राम् प्रभादाम् यद्दादुलंदी स्रियं लोगे देविदुष्टामुदाराम् ताम् पद्मने में सरणाम् प्रभद्धिये अलक्षमीर में अश्यताम् ताम् पडोमी आदिट्यपर्णे नदपतो दिजातो वनस्वतिस्ता उप्रक्षोत विल्वाद् तस्यप्पलानी तपसानु दंदो मायांतरायाष्च भायायलक्षमी उपैनुमां देवसका कीर्टिष्च मनिनासा प्रादुर्भूतो दुलास्टेश्मे कीति मिर्द्यं दतातोमे चुप्ति पासामनां जेष्च भालक्षमी उनासयाम् नदपतिम् प्रिद्धिंचा सर्वां दिर्णतमे ग्रहाः गंधत्वारां दुराधरतां नित्पुस्तां करिष्णीं एष्वाइम् सर्वभूताना पामिहो पवैस्रिया मनता काम माकूतिं पचा सत्त मसीमाई पधोनाम पमन्यास्या मैस्वी स्थादाम्यता कर्दवैना प्रजा भूता मैस्वाः अबकर्दमा Ś्रियं मासयमेकुले मातरम बद्वमानने आपा सिप्जंशंत निंगानी चिक्रीटम शमेगरिहे निजदेवी मातरम Ś्रियंबासयमेकुले आध्राम पोष्करणे पोष्टी तिंगलाम बद्वमालने चंद्रामिरन्में लक्षमीं जातवेदो मावा आत्रामय जातवेदो लक्षमीं वनपकामनें यस्यामिरन्यं प्रभोतं गामो धास्योस्वां बिंदयं पुरुदानां यासुकी प्रयतो भोत्वा जोयादाच्यमन्मा सोक्दम्पंच दधर जन्जा स्रेका महा सतदम्यपे ओम श्रीम श्रीये नमा ओ अपुझा निभी का पुष्पाविश्यक देख रहे हैं आप सभी अपने अपने स्थान पर आप के पास अब देवी जी पुष्पो की होली खेलने के लिए आएंगी इसलिए आप अपने अपने अस्थान पर बैठ जाएंगे आप अपने अपने इस्थान पर बैठ जाएंगे तो कायरक्रम का आनंद और बढ़ जाएगा आप लोग तो जैसा पूज्या देवी कहती है कि और और जगए की बात और है और और चा की बात और है इसलिए आप तो इसलिए आप तो मर्यादा पुरुशुत्तम की नगर की स्वामनी हैं इसलिए आप सभी अपने आशन पर फिर आज मान हो थोड़ा इस्तान बना के जैसे बैटे थी बैसे बैठ जाएं क्योंकि कुछ खड़ी रह गई कुछ बैठ गई अपने अपने इस्तान पर करपिया बैठ जाएं ये आप से विशेश विशेश अनुरोद है पुरुस बर्ग पुरुस अपने इस्तान पर बैठ जाएं मात सक्ति अपने इस्तान पर बैठ जाएं और फिर आनंद लें आनंद यदी लेना है तो खूब जोली भर के लिजिए लेकिन बैठ कर लिजिए ठीक है सभी लोग बैठ जाएं तभी आगे का क्रम प्रारंभ होगा इसके पहले निजमान मर्यादा का पालन करते हुए मंत्र की आउती आर्ती संपन करा देंगे आप सब जहां की तहां बैठे रहेंगे केवल एक बैदिक मंत्र से मर्यादा पालन के लिए आर्ती होगी और इसके बाद आर्ती तो विशेश होगी तरिया यह लाइट बंद हो गई है आप लोग बहुत अच्छे आपने बात को सुना को गुना माना इसके लिए आपके आपके आवारी धन्नवाद बस अब थोड़ी जब तक आचार कराना सीखिता कराएं पहले आर्ती की तैयारी करो मंत्रों कार्ती होगी उसमें आपको खड़े होना की आप सिकता नहीं है आप लोग बैठे बैठे ही हाथ जोड़े रहेंगे पुली किष्णिकन हिया लाली की आज मरा आज कंजूसी नहीं आज मैंने का दर कंजूसी नहीं होनी चाहिए रेखो भाईयों वक्तों आप सभी से प्रात्मा हैं कुछ जाते जाते बढ़िया बढ़िया मिठी मिठी याद रख दीजिए हमारे सामने इसलिए जोड से पुल आज बीरज में हो ली रे रसिया आज बीरज में हो ली रे रसिया खोली रे रसिया पर जोडी रे रसिया आज बीरज में हो ली रे रसिया आज बीरज में हो ली रे रसिया आज बीरज में हो ली रे रसिया आज मेरे जब खोली रे रसिया खोली रे रसिया पर जोली रे रसिया तेके देके देके वी आनंद केूजिए अंवी क्स ने पहला me अंद कीजिए बात्मे आ सबकर्ढत केंखें अर्य ने रहूर कर दो कर दो होली रे, होली रे, पर जोरी रे, रसिया होली रे, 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 रे कर दो कर दो कर दो करे संट कर दो कर दो कर दो प्रफुटार है, जर उन्य कंपने सेवाँ! जूपता हुए नाशता हुए दोगाई हां लोग लोग लुगाई हां अर्भी महलन में पीरा अवत लेखत लै कि devon उर्भी में पीरा या मजो में पुंहे औरे हुले के दी, नैर कंवाग पीरा अवत हुप लेखत सॉक्ञए कि अर्वाग जूबर अणना हुदि कंवाग सुधि series के समय कर दो थीजय कर दो! कर दो हुदि दो हुदे हैं जजा आजाँ नजाँ अजाँ नाँ जाँ कोदोए नाजाँ तुए जाँ कोदोए नाजाँ कोदोए पूरश लेवर सुगा निकी छोडी कि लोको से नके झुन पू yıl की जो दूवादी के जो जी कि लोको से नके नके गॉत हुक कि लrama कि लेक है कि लेक्डि ambulance कि लेक्डिस के लेकourt कि लाइका हुक कि प्वान कि गष्ट के खुबें शावरे का रहा हुआ हुआ है आज धूमे मच्ची है विन्दावन में आज धूमे मच्ची है और छाधा में चलो खेले हो ली बुन्चने नाके दिखेले इस जोड़ी रहा ने जोड़ी रहा ना जोड़ी रहा ना बोली रे हो रस्यावर जोरे रहो रस्याव आज भी रज में भोली रे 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 रस्याव कर दो कर दो! धर बेंस है कि यौकल आहाँ प्वकल आहाँ देखिए ऐसे आनद नहीं आएगा अनंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है दोनों हाथ उपर के जिए जाते जाते अपनी प्यारी छबी छटा तो दिखा दीजिए माराज कितना आपके अंदर पावा रगती सकती है दोनों हाथ उपर कीजिए जबी वो सुने ले बिस्भान के छोड़े जो हो से ना खेली हो ले तो तो मेरी देखिए है तो मेरी देखिए है तो तेरी देखिए है मुझ आखेघ झाया की देखिए है तो मेरी देखिए भंपके तो ये ये देखिएैए है दो देखिए... सब्सक्राइब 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 कर दो डीन ही और में था, खर दिरेते हम तरदी मेर कर, ब DANyyमा करूंड कर दो तरदी अखेया और में था, च्छि अर रब शाओ में थाकर शाओी घरा सली आझा तरदी और दो रा हम था, जोट तक रृब कृत अजमा कर दो तो सिंज हुआ depends治 winning डीन है. सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें तो पेलो नो ही कायु बाजूवल जस्या हो जीमें हो जीमें, हुँ हुँ है। हुँ हु Нत कर लेकिंदो आली के लादं कर दोम्तों चाहिक हुनलéntमा फ्रीके लिएक, हुँ हु अविनल्सारेक हो जीमें हैस्— हुँ ह् Pricist Eras— कर दो कर दो कर बाजिवरुंडो मेनी बड़े मोलेको कर दो में ढदो कोर्य को कर दो, भोह में दो माउ भूले को कर दो हुआ है नहीं हुआ हुआ हैं थैरानी सिर्णा म्मुद्ध ऐसाउद। प्रॉम्लों। तक्त्या हो नी में तक्त्या हम…। होली खेले होला आपमा रगू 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 पीरा आपका स्वि tu उल लेना कुछिअज, आ लेना कुछिशी कुछ आनन अगली बार के लिए भी छोड़ देते हैं अब नहीं भाई साथ देम हो गया समय हो गया है फिर भोले नाथ का विश्रजन करने के लिए भी जाना है समय हो रहा है अच्छ ठीक है कोई खरका साथ ठीक है कोई छोटा साथ कि य्मिम्मि द द राओ अग अगल व अच्छ भी अरे लुटी कर ले गया दिल जिम्हाज यृव है सबी पहते हैं शावरा मेरा शावरा साप जग मेरा सावरा वो मेरा सावरा रूप करने गया दिल जिगर मैं तू गई भरने को जमना से भरने को देख छमीन अतिकत की हुई मैं दिवार उसने मारी जो उसने मारी जो तिर छी नजल साब लाजा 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 अजल साब लाजा लाजा साब लाजा साब मेरा साब मेरा साब मेरा साब लाजा साब मेरा साब मेरा साब लाजा लाजा साब लाजा लाजा साब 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 लाजा अबना आजादू by जोर से त्रॉस्ते जिया चैणी को प्रस्था कर दो इसके बाद संकर जी जो आप बनाए है सब्ली ने माड किया है उनका विशाजन भी जिप्योंकि उगा को जो कहते हो रुके है और आर्टियों प्रसाद और सुप्जी को विश्र कराने अवर्ष जज़े शिरादी जज़े शिरादी जज़े शिरादी ज़े बहुत बहुत है अब सभी विद्वारों को चलग हो करके आर्टी संपर आर्टी तेयार है कि रजी कराने है आर्टी कराने वो शीराद सिंग जी शुद्याजी गुड़ावाले जलाटी गंबर पत्नी सहत पदारे जग्दीश प्रसाद पाठक जी पूर्पदार खमा जलाम होबा तरे ज़ारे अर्टी गले पदारे है अम्मा जंड्रा मामना सोजाद स्च्चो चो बीवी जी आसन पर बेदेगा स्रोत्राद बायुष्च प्रानस्च मुखा दगनीर जायादा स्रीवा के भिहारी तेरे अरितिका अरितिकाओं प्यारे तुहे बनाओं अरितिकाओं प्यारे तुहे बनाओं थे पिर्धर प्य¹न ने अरितिकाओं प्यारे तुहे बनाओं प्यारे प्यारे बनाओं वो है जारी बत्न सेरी मेरे मजब हो है ओ देख चबी बत्री आरीब जाओ ओ देख चबी बड़ा आरीब जाओ लेकी बेर निरी हर दिमाद। तो ते लेकी बेर निरी हर दिमाद। ओचरनों से निकलि है दंदा प्यारी दिर्द का संदी है दंदा प्यारी हो जिसने सारी दुनिया दारी हो जिसने सारी दुनिया दारी उन्हें चेरनों को एंसी सिनगाँ वो जह है वारी के वारी दिवाँ जीवाँ के पहारी वारी दिवाँ तोस्तों के वारी के वारी दिवाँ प्यासी दासे के आतर आप हो प्यासी दासे के आतर आप हो उसक दुख जीवन प्यारे साथ आप हो उसक दुख जीवन प्यारे साथ आप हो ओ लिए चभी तेरी अजबे बजाँ ओ लिए चभी तेरी तो मैं बजाँ दिया आपे बेहारी तेरी आज़ती गाँ तुस्ति वाखे हारी और अज़ती गाँ ओ स्री हरिताते प्यार हे तु ओ प्यार हे तु हो अज़ती दीघर हो हो मेरे मोहन दीवन दढ़ हो प्रीक कार्ष्म प्रूम्स कुरूल झाल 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 झाल